Good morning future chartered accountants. अब आप जल्दी जल्दी बताएंगे, आवाज क्लियर आ रही है? Good morning Gagan, Imran, Prachi, Jay, Manjeet, yes good morning, how are you? मैं अच्छा हूँ। Okay okay, good morning, good morning all of you. Yes, आवाज क्लियर है? Good morning Nikhil, good morning, good morning everyone. Okay, so कल हम लोगों ने शुरू किए थे इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो कल हमने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे में आपको थोड़ा सा मैंने कहा था कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होती क्या चीज़ है। अलग अलग तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं, कोई रेवेन्यू से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता है, कोई yes good morning, good morning Shreya, good morning everyone. Okay, so कोई रेवेन्यू से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते, कोई हमारे एसेट से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते, कोई लाइबिलिटी से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते, कुछ प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते, कुछ हम लोगों के कंसोलिडेशन से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते। ठीक है, तो कल हमने इसके बारे में बात की। कुछ ऐसे तो जो इम्पैक्ट हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में करते हैं वो भी मैं बात करूंगा, क्या क्या चीज़ है कि ये उसके भी होते हैं कि हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो इम्पैक्ट करते हैं ए एस फोर होता है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। अलग अलग तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमारे होते हैं। और फिर हमने देखे थे कि इसके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं हमारे कि तीन तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फिलहाल जो अभी है, जैसे कि हमारे इंडिया में दो तरह के, एक एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो आप लोग के सिलेबस में सीए इंटरमीडिएट में, ठीक है, और एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो हम लोगों ने इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को की तरह अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमने बनाए, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में हम लोग का था कि हमसे फॉरेन से फंड रेस कर सके, इन्वेस्टमेंट कर सके, मार्केट स्टॉक एक्सचेंज में हम लोग रजिस्टर्ड कर सके, जो इन्वेस्टर है वो हमारा प्रॉपर डिसीजन ले सके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, तो एक जैसा फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम लोग कर रहे हैं। इसलिए हम लोगों ने क्या करे, हम लोगों ने एक इंड एएस नाम से एक और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की सीरीज शुरू करी जो कि ऑलमोस्ट किसकी तरह है, हमारे इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की तरह। लेकिन इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को हमने क्या हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट करे कि नहीं, दो ऑप्शन थे हमारे पास, एक अडॉप्ट कर लो और एक कन्वर्जेंस। कन्वर्जेंस मतलब कि हमने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाया उसकी तरह, और कुछ कुछ जगह पे जहां पे उनमें और हमें डिफरेंसेस थे, हमने हम कुछ लगा कि नहीं हमें अडॉप्ट नहीं, ये हम ऐसा नहीं एक्सेप्ट कर सकते, तो हमने अपने तरीके से उसको चेंज करे, उसको कार्व आउट कहते हैं। और एक कार्व इन करके भी कंसेप्ट होता था कि अगर सपोज कार्व आउट का मतलब होता है कि हमने इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को कोई पॉइंट पे रिजेक्ट करेंगे, नहीं भाई हमको ये नहीं जमता, ये हम नहीं करेंगे करके, तो उसको that is carve out. What is carve in, कि जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में नहीं दिया हुआ है, उसके नहीं दिया हुआ उसके एडिशन में हमने कुछ और अपने इंड एएस में बोले कि नहीं ये ऐसा होना चाहिए करके हमने कुछ और ऐड करे, दैट इज कार्व इन। तो ये टर्म्स दोनों ख्याल रखना। कार्व आउट का मतलब होता है कि हम इंड एएस में और इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में हमने जो डिफरेंस, हमने बोला कि हमको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, ये हमने उसमें कुछ चेंजेस करे, दैट इज कार्व आउट। हमने कुछ अलग उनसे बात करी। कार्व इन का मतलब होता है कि उसमें वो नहीं है और हमने एडिशन उसमें करे, तो वो that is carve in. Okay, yes, good morning Ashish, Himani, Lakshya, good morning Manjeet. Okay, and what is the difference between, एक second, what is difference between GAAP and accounting standard? GAAP क्या होता है कि एक अकाउंटिंग प्रोसीजर है हम लोगों की और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी उसमें इंक्लूड होते हैं, ठीक है। तो अकाउंट हर हर कंट्री का अपना एक इंडिविजुअल गैप होता है, हर कंट्री के, जैसे हमारे गैप, गैप मतलब हमारी अकाउंटिंग प्रोसीजर और हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वैसे यूके का है, वैसे यूएस का है, हर कंट्री का अपना अपना है। ओके, अब ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं वो गैप का ही हिस्सा है, हर कंट्री के अपने अपने, इंडियन गैप है, यूएस गैप है, यूके गैप है, सबका अपना अपना। और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक सीरीज होती है, एक सेट ऑफ कोई पॉलिसीज होती है, गाइडलाइंस होती है, कोई रिस्पेक्टिव एरिया में हमको कोई जरूरत पड़ती कि हमको कोई गाइड करे, ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए, उसके लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू करे जाते हैं, दैट इज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। और वो गैप का, गैप का मतलब क्या होता है कि अकाउंटिंग प्रोसीजर भी, जैसे कल मैंने बात की थी ये कि आपके यहाँ पे स्टैंडर्ड्स भी है, स्टैंडर्ड्स भी है, सॉरी स्टैंडर्ड्स भी है और फिर प्रोसीजर भी आ रही, प्रिंसिपल, सारी चीज मिला के हमारा गैप होता है। Okay, yes, good morning Aman, good morning, good morning everyone, ठीक है। फिर कल हमने ये बात किए थे, उसके बाद हम लोगों ने फिर कल डिस्कस किए थे कि जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल क्या होता है, जो कि प्रिंसिपल स्टैंडर्ड्स एंड प्रोसीजर। तो स्टैंडर्ड जो होते हैं ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स ये वो हमारे गैप का हिस्सा होता है। उसके बाद फिर हम लोग ने ये कॉम्बिनेशन होता है सबका। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होते हैं वो हमने कल बात की थी कि हमारे पास जो बहुत से ऑल्टरनेटिव्स होते हैं उसमें से कौन सा चूज करना हमको गाइड करता है, है ना, गाइड करता है। जैसे कि अगर आपने अभी फाउंडेशन लेवल से आया तो आपको पता है ये डायरेक्ट एंट्री के थ्रू आए, तो बेसिक चीजें पता है कि ए एस टू इन्वेंट्री जो रहता है उसमें अपने को फीफो मेथड है, वेटेड एवरेज मेथड, तो वो बताता है अपने को कि ये ऑल्टरनेटिव है। अब वो कभी कभी क्या होता है ऑल्टरनेटिव को कम भी करता है। अभी आप आगे पढ़ोगे एक लीफो मेथड भी आपने फाउंडेशन में पढ़ोगे, लीफो मेथड भी आपने फाउंडेशन में पढ़े, तो लीफो मेथड में क्या होता है सॉल्व करने के लिए आपने करे, लेकिन ए एस टू उसको अलाउ नहीं करता, तो वो ऑल्टरनेटिव्स को कम भी करता है। ऑल्टरनेटिव्स को क्या करता है, कम भी कर देता है ऑल्टरनेटिव्स को कि आपको कर ये, ये चीज नहीं करना है, ये तो अपना ऑप्शन तो उसमें कुछ ऑप्शंस को कम भी करता है, फिर बचे हुए ऑप्शन में बताता है कि आपने किस तरीके से चूज करना चाहिए। और जब भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनते तो लॉ को ध्यान में रखते, लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करते। लेकिन अगर कभी लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट हो गया तो लॉ प्रीवेल, लॉ ऊपर होता है और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नीचे होता है। अगर दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, लॉ में भी हो गया और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में हो गया, तो हमको लॉ को मानना पड़ेगा, हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को उस चीज में रिजेक्ट कर देंगे। फिर हमने देखे थे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किस चीज के बारे में कहता है, रिकग्निशन के बारे में कहता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। कोई एएस कह सकता है कि रिकग्नाइज कैसे करना है, मतलब कब बुक्स ऑफ अकाउंट में उसको लिखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूँ कि एएस टेन वो है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का बच्चे, लेकिन वो कब उसको लिखना है वो अपने को बताएगा। एएस टेन रिकग्निशन मतलब आइटम को कब बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखना है। मेजरमेंट मतलब कितने पे लिखना है, उसकी कीमत क्या, उसकी कॉस्ट क्या, वो भी हमको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उसके बारे में भी बात करते हैं। और प्रेजेंटेशन किस तरीके से प्रेजेंट करें, हम लोग एक ए एस फाइव पढ़ेंगे हम लोग।
आगे जब एस फाइव पढ़ेंगे तो आप वहां पे देखोगे प्रेजेंटेशन कैसे करना है, आइटम्स को पी एन एल अकाउंट में किस तरीके से लिखना है वो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बताता है। और डिस्क्लोजर नोट्स टू अकाउंट में कैसे हमको डिस्क्लोज करना है, क्या क्या डिस्क्लोज करना है, वो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमको बताते हैं। ओके ओके सो अब हम लोग यहाँ पे कुछ बेसिक चीजें वो भी हम लोग बात करेंगे। उसके बाद जैसे बेनिफिट्स क्या होते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के, वो मैं आपसे बात करूंगा अभी। उसके बाद हम लोग ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बात करेंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की कोई बनाया कैसे जाता है। ये भी इंटरेस्टिंग बात है ना कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को बनाया कैसे जाता है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। और फिर उसके बाद आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज रहेंगी एप्लीकेबिलिटी ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। मतलब ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसको एप्लीकेबल होती है। क्या हर बिजनेस में आपके घर के पास छोटा सा कोई दुकान है, कोई किराना शॉप है, ठीक है, उसको भी ये एप्लीकेबल होता है। वो सारी चीजें एप्लीकेबिलिटी में डिटेल डिस्कशन आज हम लोग का होगा। ओके, तो जनरली इंस्टीट्यूट के मटेरियल में देखेंगे तो इंट्रोडक्शन एक अलग चैप्टर बोलती है और एप्लीकेबिलिटी एक, लेकिन वो मैं दोनों को साथ एक ही चैप्टर कंसीडर करता हूँ। इंट्रोडक्शन में ही एप्लीकेबिलिटी वाला भी पार्ट मैं कवर करता हूँ। ओके, सो यहाँ पे आज हम लोग, आज भी हमारा सिर्फ accounting standard, main accounting standard अभी हमारा शुरू ही नहीं हुआ है। अभी हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आराम से एक एक चीज अच्छे से अपने को समझना है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता क्या, अपन उसी पे बात करेंगे। ठीक है, अब आप यहाँ पे लिखेंगे, अभी आप पहले लिख लो, उसके बाद फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ठीक है, तो आप अपने नोट्स में लिख लेंगे। आपने चार नोटबुक ला लिए है ना, कोई स्टूडेंट कहता है सर मैंने ला लिया, शायद इमरान था, तो चार आपने कल जैसे मैंने आपको समझाया था नोटबुक वो लेके आना, ठीक है, प्रॉपर पढ़ना आपने, जैसे जैसे कह रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना रहेगा। ठीक है, तो शुरू करें। अब आप लिखेंगे यहाँ पे benefits of of accounting standards. आज अपन इस पहले वाले चैप्टर पे क्वेश्चन भी सॉल्व करना रहेगा, ठीक है, क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे अपन। Benefits of accounting standard, okay मैंने भी ला लिया, ओके मंजीत, ठीक है ठीक है। अब सबसे पहला बेनिफिट आप यहाँ पे लिखेंगे, first point, standardization of alternative accounting treatment. मतलब इसका क्या होता है कि हम उन्होंने क्या करे कि स्टैंडर्डाइज करे उसको, कि हमारे पास बहुत से ऑल्टरनेटिव्स हो जाते हैं ना। जैसे ए एस टू में अगर मैं आपसे कहूँ तो फीफो मेथड थी, वेटेड एवरेज मेथड थी, ऑल्टरनेटिव्स हमारे पास क्या हो जाते हैं, बहुत से ऑल्टरनेटिव्स हमारे पास हो जाते हैं, और उसमें उस ऑल्टरनेटिव्स को कम कर रहा है। जैसे लीफो भी एक ऑल्टरनेटिव मेथड्स में, तो ए एस टू में क्या होता है कि इन्वेंट्री की बात करो तो लीफो को फिर उन लोगों ने बोले कि अलाउ नहीं है, तो आई मीन टू से कि वो ऑल्टरनेटिव्स को भी कम कर देते, रिड्यूस कर देते। ओके, हाँ, आज क्वेश्चन भी सॉल्व होंगे हमारे, आज क्वेश्चन ये पहले चैप्टर के आज क्वेश्चन सॉल्व होंगे हम लोग के। ओके, चलिए अब आप पहले लिखो, फिर उसके बाद मैं आपसे डिस्कस करूंगा इस चीज में, ठीक है। आप पहले इसको भी लिख लो, लेकिन अब आप लिखेंगे पहला पॉइंट, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स रिड्यूस और eliminate to a reasonable extent any confusing any confusing variations variations in the accounting treatment and presentation treatment and presentation treatment presentation of economic events while preparing financial statements. Okay, तो क्या कह रहा है आपको? तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रिड्यूस और eliminate to a reasonable extent any confusing variation in the accounting treatment. कभी हमको कंफ्यूज होता है कि सर ये करना है नहीं करना है, क्या करना है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बताता है कि क्या करना है। जैसे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 ने हमको बताया कि इन्वेंट्री की कॉस्ट में क्या आना चाहिए और क्या नहीं आना चाहिए। उसी तरीके से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट वो हमको बताता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में क्या आना चाहिए और क्या नहीं आना चाहिए, ये हमको बताता है। कौन बताता है? प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट कॉस्ट में क्या आना चाहिए क्या नहीं आना चाहिए। तो वो कंफ्यूजन भी हमारा क्या करता है, दूर करता है। And presentation of economic event while preparing, वो जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है तो उसको बनाने में हमको मदद करता है। और बहुत से ऑल्टरनेटिव्स में वो हमारा हेल्प करता है। वो बोलते हैं, नहीं फीफो है, वेटेड एवरेज मेथड है। एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे लिखता हूँ, वो कहता है कि फीफो है, वेटेड एवरेज मेथड है, लीफो है इन्वेंट्री में। तो उसने बोला नहीं ये दो मैं अलाउ करता हूँ, ये अलाउ नहीं करता हूँ। तो वो डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स जब अपने पास रहते हैं, वो ऑल्टरनेटिव्स को भी रिड्यूस करता है, एलिमिनेट करता है, तो हमारी तो मदद करता है ना वो। और सब अपनी मनमानी भी करते हैं ना, फिर सब अपने हिसाब से कुछ भी करते हैं, तो अपने को बराबर वो गाइड करता है कि नहीं ये करना ये नहीं करना अपने को, ठीक है। सेकेंड पॉइंट, अब सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट, और आप लोग का ना ये चैप्टर जब खत्म होगा, मोस्ट प्रोबेबली आज ये इंट्रोडक्शन जो है आपका वो खत्म होगा, उसके बाद टेस्ट होंगी, तो टेस्ट पेपर आप लोग को गूगल ड्राइव पे अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है, आज ही अपलोड हो जाएगा वो टेस्ट पेपर फर्स्ट चैप्टर पे, इंट्रोडक्शन पे। ओके, कैसे करना है क्या करना है मैं आपको क्लास के बाद एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। अब second point, requirement, requirement for additional disclosure. Okay, requirement for additional disclosure. अब इसको भी अच्छे से समझो कि क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के बारे में देखें तो एडिशनल डिस्क्लोजर, देखो ऐसे आपको हर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब हम लोग एक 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 करके शुरू करेंगे, है ना, नेक्स्ट लेक्चर में कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हम शुरू भी करने वाले, तो जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ोगे आप देखोगे हर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के आखिरी में आप देखोगे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अपने तरफ से कहता है कि आप ये भी डिस्क्लोज करो। आप और एक होता है कि देखो लॉ ने, कंपनीज एक्ट ने आपको बोला कि ये डिस्क्लोज करना है, तो वो तो डिस्क्लोज करना ही है अपने को, वो एक अलग चीज होगी। लेकिन जो लॉ के एडिशन में भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोलते हैं कि आपको ये ये भी डिस्क्लोज करना है, तो हमको डिस्क्लोज करना रहेगा। तो रिक्वायरमेंट फॉर एडिशनल डिस्क्लोजर वो क्या था, इनफैक्ट आपको पता है जब आप पढ़ोगे इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो इंटरनेशनल अभी नहीं, आपको आगे लाइफ में जब पढ़ोगे तो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब पढ़ोगे उसमें बहुत डिस्क्लोजर है, क्योंकि डिस्क्लोजर इसलिए करते हैं कि नोट्स टू अकाउंट में आपका बहुत ज्यादा डिस्क्लोजर है। क्यों डिस्क्लोजर के लिए प्रमोट करते हैं इतना वो लोग, इसीलिए कि जो यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनको ये इंफॉर्मेशन मिले, फ्रॉड ना हो, फ्रॉड ना हो, फ्रॉड ना हो, उनको बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मिले, ट्रांसपेरेंसी रहे, है ना। इसीलिए आपको डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट दिन ब दिन बढ़ते जा रही है, दिन ब दिन, क्योंकि फ्रॉड ना हो तो इसलिए डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट क्या हो रही है, दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। तब आप लिखेंगे यहां पे there are certain, there are certain areas where information is not statutory, statutory मतलब कानून, मतलब बाय लॉ जरूरी नहीं है, लेकिन एज बोलता है कि नहीं आपको ये भी डिस्क्लोज करना है, statutory required to be disclosed. However accounting, ये आपको लिखना है, accounting standards may call for, may call for appropriate may call for appropriate disclosure of accounting policies followed and other required information and other required information yes, other required information in the financial statements in the financial statement which would be helpful helpful for readers readers to understand the accounting treatment done for various items in those financial statement in those financial statements. मैं आपको एक और चीज कह रहा हूं कि आपको ना कोई भी चीज को रटना नहीं रहेगा ना, ऐसे कोशिश मत करना कि आप चीजों को रट रहे हो करके, ठीक है, कोशिश मत करना कि आप चीजों को रट रहे हो। जो मैं आपको लिखा रहा हूँ बेनिफिट्स ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो इसको रटना मत। हाँ भाई, एडिशनल रिक्वायरमेंट रहती है डिस्क्लोजर की, कहता है स्टैंडर्डाइजेशन करता है, ऑल्टरनेटिव डिफरेंट ऑल्टरनेटिव अपने को गाइड करता है कैसे चूज करना, कहीं एलिमिनेट कर देता है। ये कंपैरिजन में भी एक बेनिफिट होता है, मैं आगे लिखूंगा अभी। तो इसको याद मत, अकाउंटिंग कोई थ्योरी सब्जेक्ट है नहीं, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और मोर एप्लीकेशन बेस हो गया। तभी आप आगे आप देखेंगे भी क्वेश्चन जब अपन करेंगे तो आपने इसको सिर्फ अंडरस्टैंडिंग, सिर्फ समझने की, समझ गया दैट्स इट, रटने की कोशिश मत करना। और अभी मैंने ऑब्जर्व करा इंस्टीट्यूट का जो लेटेस्ट मटेरियल है वो सारा का सारा उसमें आपके ये बुक में है जो आपके पास है, तो उसमें कुछ थ्योरी क्वेश्चन भी इंस्टीट्यूट ने ऐड करी, मतलब एमसीक्यूज ऐड करी और थ्योरी क्वेश्चन भी ऐड करी। तो वो थ्योरी क्वेश्चन भी मैंने क्या करा अपनी इस बुक में ऐड कर दिया। और पहले पास एग्जामिनेशन में थ्योरी ऐसा कोई आती नहीं थी, रेयरली कभी आ गई, चार नंबर की तो आ गई।
अदरवाइज थ्योरी आती नहीं। मुझको अभी भी लगता है कि थर्टी मार्क्स का एमसीक्यू सेवेंटी मार्क्स में भी वो एक खास जगह रेयरली हो सकता है कि कभी कोई थ्योरी पूछ ले, क्योंकि उन्होंने अपने न्यू स्टडी मटेरियल में थ्योरी क्वेश्चन हेडिंग दिए प्रॉपर थ्योरेटिकल क्वेश्चंस का भी, उसमें कुछ क्वेश्चन, तो क्वेश्चंस भी मैंने अपने इस नोट्स में ऐड कर लिया, वो भी आपसे मैं डिस्कस कर लिया करूंगा कि उसको आप ध्यान में रखना, उसको वो थ्योरी भी डिस्कस करूंगा आपसे। अब सिंपल थ्योरी रहती है, आपने सारी चीजें समझी तो थ्योरी में कुछ ऐसा रहता नहीं है, लेकिन एक बार उसको भी गो थ्रू करेंगे अपन, क्यों? क्योंकि ऐसा ना हो कि कभी पूछ भी ले इंस्टीट्यूट तो अपने को प्रॉपर आना चाहिए। Okay, now write down third point now, third point now, okay, comparability, comparability of financial statements. अब होता क्या है कि कंपैरेबिलिटी का मतलब क्या हो गया सर? मैंने कहा कि नहीं नहीं सर, नहीं नहीं, ये रही मेरी अकाउंटिंग, ये मेरा रहा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये रहा मेरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और मैंने कहा कि जब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैं फॉलो करता हूं लेकिन उसी तरीके से करता हूं जिस तरीके से मुझे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है, तो मैंने अपना सपोज ये दो हज़ार बाईस का, ये तेईस का फाइनेंशियल स्टेटमेंट है और ये रहा मेरी ही कंपनी का दो हज़ार चौबीस का फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो ये मेरी ही कंपनी है, मेरी कंपनी का नाम है, क्या नाम है? मंजीत रख देते, इसका नाम है मंजीत लिमिटेड, ये कंपनी का नाम है मंजीत लिमिटेड, ठीक है मंजीत, तो ये रहा मंजीत लिमिटेड और ये मंजीत लिमिटेड की फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, और ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट दो हज़ार तेईस का और ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट दो हज़ार चौबीस का। अब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट को क्या मैं कंपेयर कर सकता हूं? हाँ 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 कर सकते हैं सर, क्यों नहीं कर सकते? वो इसीलिए कर सकते हैं क्योंकि हमने सेम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करे, जैसा हमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने कहा वैसा हम फॉलो करते हैं, और इसीलिए मैं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कर सकता हूं कंपैरिजन। इसको कहते हैं इंट्रा। इंट्रा मतलब एक ही organisation, within the organisation of financial statement को कंपेयर कर रहे हो। तो ये आपका दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस एक ही एंटिटी है, मंजीत लिमिटेड, और मंजीत लिमिटेड अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या कर रहा है बच्चों, यहाँ पे अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंपेयर कर रहा है। समझ में आई चीज आपको? क्यों कंपैरेबिलिटी पॉसिबिलिटी है? क्योंकि हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हैं, जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर कर रहे हैं तो जो रूल्स है उसको हम लोग फॉलो कर रहे हैं। समझ में आई चीज? अब इसको कहते हैं इंट्रा। अब इंटर कंपैरिजन भी होता है। अब इंटर कंपैरिजन का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे मैंने आपसे कहा कि एक आपका एंटिटी है एक एंटिटी है, उसका नाम है जियो, मुकेश अंबानी जी। दूसरा है आपका एयरटेल, ठीक है, मित्तल। अब यहां पे ये अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट सपोज 2023 का और दोनों का 2023 के ये है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसे कहते हैं कंपैरिजन, इंटर कंपैरिजन। मतलब आप एक अलग-अलग एंटिटी हो लेकिन एक ही इंडस्ट्री के, टेलीकॉम इंडस्ट्री जियो और ये एयरटेल, तो वो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंपेयर करे कि भाई देखो उनका ऐसा परफॉर्मेंस, हमारा ऐसा, वो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे बने हुए, हम भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बेस पे हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना। हाँ, उन्होंने अपनी अकाउंटिंग पॉलिसीज को बहुत कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है कि डिस्क्लोज करो, उन अकाउंटिंग पॉलिसी को डिस्क्लोज भी करे, उन्होंने वेटेड एवरेज मेथड फॉलो करे, हमने अगर फीफो भी फॉलो करे तो दिक्कत नहीं, हमको पता तो है कि उन लोगों ने कोई और मेथड फॉलो करे, तो हम लोग उसमें चेंजेस भी कर सकते हैं, इस मेथड के हिसाब से क्या इंपैक्ट पड़ता प्रॉफिट पे, और हम दोनों अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को क्या करेंगे, कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन ये कब कंपेयर करना पॉसिबल है, जब एक जैसी समानता रहे, समानता रहे, एक जैसा हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को हम लोग फॉलो कर रहे हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो कर रहे हैं, आई मीन टू से, और उसके बेस पे हम लोग क्या बना रहे हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। सब मनमानी करे, आप अपनी मनमानी करो, मैं अपनी मनमानी करूं, कोई और अपनी मनमानी कर रहा है, और अपने अपने हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम लोग बना रहे, तो क्या हम लोग कंपैरिजन कर पाएंगे? क्या नहीं कर पाएंगे। बेस शुड बी सेम। तो ये एक एडवांटेज होता है हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का कि हम कंपेयर कर पाते हैं। Write down there, write down there. In addition to improving, in addition to improving creditability of accounting data, of accounting data, standardization of accounting procedure, accounting procedure improves comparability of financial statement both intra enterprise. What is intra? एक ही एंटिटी में, इंटर मतलब अलग अलग, inter enterprise, intra enterprise and inter enterprise. Such companies such companies are very effective, such companies are very effective and most widely used tools for assessment of enterprise financial health and performance, health and performance by users of financial statements for taking economic decision. Example, examples whether or not to invest, whether or not to lend and so on. आप लिखो, फिर मैं फिर से और एक बार एक्सप्लेन आपको करता हूँ कोई चीज। क्या चीज होती जब हम कंपेयर करते हैं, आप खुद सोचो, आप दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बच्चे कंपेयर करते हो तो आपको कितनी चीजों में मदद करेगा, है ना, आपको खुद को मदद करेगा। और जब आपको ऑर्गेनाइजेशन, जब वो आप वहां पे गए लोन लेने के लिए गए बैंक में, तो बैंक आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखता है, कंपेयर करता है, बताओ पिछले साल का क्या था, इस साल का परफॉर्मेंस कैसा, फिर वो आपको सोचेगा कि आपको लोन देना है कि नहीं देना है। इन्वेस्टर के नजरिए से सो-, सोचो, वो भी कंपेयर करेगा और वो बोलेगा यार इसकी ग्रोथ है कि नहीं, लास्ट ईयर जो परफॉर्मेंस है उससे ज्यादा ग्रोथ है कि नहीं, और ग्रोथ अगर रही तो फिर वो क्या करते, अगर ग्रोथ उसको देखती तो फिर वो उसमें इन्वेस्ट करेगा। आप देखते हो ना शार्क टैंक में जाते हैं ना, तो वो पूछते बताओ, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो नहीं मांगते, लेकिन वो पूछते हैं शार्क टैंक में बताओ लास्ट ईयर तुम्हारा कितना सेल्स था, इतना सेल्स इस बार हुआ, और फिर वो वहां पे शार्क टैंक तो वो लोग डिसाइड करते फिर इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना है। तो आप पहले वो कंपेयर तो करोगे ना परफॉर्मेंस कैसा है, तो डिसाइड करोगे कि इन्वेस्ट करना है कि इन्वेस्ट नहीं करना है। तो इसलिए कंपैरेबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है हमारे लिए। वो आपको डिसीजन लेने में भी मदद कर सकती है कि आपको इन्वेस्ट करना है नहीं करना है, लोन देना है नहीं देना है, और खुद के लिए भी बेनिफिशियल होती है। Okay, just give me 1 minute.
आवाज क्लियर आ रही है ना? यस सर, ठीक है, ओके। सो अब यहाँ पे ये हमारा बेनिफिट्स है, तो तीन बेनिफिट्स है कि हमारे ऑल्टरनेटिव्स को कम कर देता है, डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स बढ़ा देता है और कंपैरेबिलिटी में हमको क्या करता है बच्चों को आसान करता है। अब मैं ये सोचता हूँ कि सर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज है, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की अगर मैं बात करूं तो उसको फॉलो करना। अभी तो आप पढ़ रहे हो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, लेकिन सच को जब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाओगे, अरे भाई अपने आपके पास टाइम नहीं है, मैं आई मीन टू से सीए जब बन जाओगे, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करो, ये मैनेजमेंट करेगा। ये कौन करेगा अभी आपको पता नहीं आपकी वैल्यू क्या है। ओके ठीक है, क्या च-, अच्छा सर स्क्रीन तो फुल कैसे करे पीसी में, स्क्रीन को फुल कैसे करे पीसी में, मैं कैसे बताऊं उसको, उसमें ऑप्शन होगा ना स्क्रीन, ठीक है उसमें ऑप्शन होगा, आप देखो मुझे नहीं पता आपके पीसी में क्यों नहीं हो रहा स्क्रीन फुल, ठीक है ओके ठीक है, आवाज है प्रॉपर है, यस सर। अब ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे, ठीक है, अब ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे, just give me one minute, okay. अब ध्यान से आप मेरी बात सेकंड उसमें सुनेंगे कि मैंने कहा यहां पे आपसे कि पहले हमारे क्या आप जब चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाओगे तो चार्टर्ड अकाउंटेंट बात बने बात क्या ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बेटा कि वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करे, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। आप तो सीए बनने वाले, आपको अभी पता नहीं आपकी अहमियत क्या है, जब सीए बन जाओगे जब आपको पता चलेगा बेटा, ठीक है। तो आपकी जिम्मेदारी होती है ऑडिट करना, चेक करना कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो हुए कि नहीं। नहीं अगर हुए तो आप अपनी रिपोर्ट में लिखोगे भी, ऑडिट रिपोर्ट में, कि ये कंपनी ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं करे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं करे करके, ठीक है। ये आपको कंपनी का आपसे कहेंगी भी कि आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं, आप सॉरी आप चार्टर्ड अकाउंट, आप कहोगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपने फॉलो नहीं करे, आपका काम फॉलो करना नहीं है, आपका काम क्या करना, आपका काम ऑडिट करना रहेगा। इस चीज को आप ख्याल से सुनिए, ओके। अब अपन आते हैं, चलो इसको लिख भी लो, एक काम करो इसको लिखो पहले, ओके। नहीं मैं लिंक शेयर कर चुका हूँ, ठीक है, कुछ बच्चों के पास नोट्स नहीं थे तो वो लिंक शेयर कर चुका हूँ उसकी कि पीडीएफ की कुछ किसी के पास नहीं है, बट इट्स ओके, मैं क्लास के बाद और एक बार शेयर कर दूंगा, डोंट वरी, ओके। अब आप लिखो यहाँ पे नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, हेडिंग दो रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ओके कृष्णा, ठीक है। अगर किसी के बुक नहीं आई तो अभी आप उसको किसी, कई बच्चे के तो आ गए, किसी के नहीं आई तो पेजेस में कुछ लिख लेंगे आप और उसको फिर आपको कर लिखना रहेगा, ठीक है। उसकी पीडीएफ भी शेयर कर चुका हूँ, लेकिन किसी को नहीं मिली कोई कह रहे तो डोंट वरी, मैं क्लास के बाद और एक बार आपसे वहां से डिस्कस करके करवा लूंगा, ओके। अब लिखो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर for the preparation of financial statement and for adequate disclosure is that of the management. Management का काम है फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बनाना, हमारा काम नहीं है। Management of the enterprise. Okay, B point, the auditors, the auditors responsibility, responsibility is to form his opinion and report on such financial statement. हम लोगों को तो ओपिनियन देना है कि भाई वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उन लोगों ने फॉलो करे हैं कि नहीं करे, हमको सिर्फ क्या देना है, अपना ओपिनियन देना है इसका। लेकिन इसको फॉलो किसको करना है, बनाना है किसको, मैनेजमेंट का काम। हम तो ऑडिटर्स लोग हैं, ठीक है, अपना क्या काम है, अपने को उसको ओपिनियन अपने को देना रहेगा। जब आप लोग आर्टिकलशिप शुरू होगी ना, जल्दी जल्दी से CA inter क्लियर करो। जब आर्टिकलशिप शुरू होगी तो आप जाओगे ऑडिट पे, आप अपने जो भी जिनके पास भी ज्वाइन करोगे आपके सर आपको ऑडिट प्लेस पे भेजेंगे, आपको बोलेंगे क्लाइंट प्लेस पे बैठेंगे और बोलेंगे भेजेंगे और बोलेंगे कि वहां जाके आपको ऑडिट करना है। बहुत मजा आती है। मेरे को मेरा एक्सपीरियंस याद है, बहुत पहले की बात है, पंद्रह साल पुरानी, जब ऑडिट पे जाता था तो पुणे से आर्टिकलशिप हुई है, तो वहाँ पे एक एरिया है पिंपरी करके, वहाँ पे तो वहाँ पे बहुत इंडस्ट्रियल एरिया, वहाँ पे बहुत कंपनीज है सब भी है। तो वहाँ पे ऑडिट पे मेरे को सबसे पहली बार भेजे थे। और आप अभी तो आप फाउंडेशन करके आए हो तो नन्हे मुन्ने बच्चे हो अभी आप लोग, या आप डायरेक्ट एंट्री से आए, लेकिन आपको एक्सपोजर नहीं मिला ऐसे कंपनीज ये सब का। तो आप क्या होंगे, CA inter जब क्लियर करोगे और फिर जब जाओगे आर्टिकलशिप में, तो आप लोगों को वहाँ पे बहुत ही रिस्पेक्ट भी मिलती है वहाँ पे, और सीए बनने वाले इंटर क्रैक करके फाइनल के स्टूडेंट कहलाओगे ना आप। तो फिर देखो नाइन मंथ में अपनी जर्नी कैसे बदल सकती है, आप सोचो खुद बेटा।
नौ महीने की मेहनत की बात है, नौ महीने बस मेहनत कर लो, फिर आप खुद सोचो, सोचो कि आप नौ महीने बाद सिर्फ कहलाओगे सीए फाइनल के स्टूडेंट, ठीक है, सीए फाइनल के स्टूडेंट कहलाओगे नौ महीने बाद, अगर आपने ईमानदारी से अभी मेहनत कर ली तो। अभी ईमानदारी से सिर्फ मेहनत करना है आपको, ठीक है, रोज का रोज अपने को पढ़ना रहेगा, ठीक है। जैसे जैसे टेस्ट, आज ये चैप्टर खत्म होगा इंट्रोडक्टरी, और इसके बाद आपको इस पे इंट्रोडक्शन वाले चैप्टर पे भी आपके टेस्ट होंगे, तो आपको प्रॉपर टेस्ट देना, बस इन चीज़ों का अपने को ख्याल रखना रहेगा। ओके डन। अब आ जाएंगे उसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट, आप वैसे मैंने आपको कह चुका हूँ कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से ऊपर कौन था, लॉ। तो कभी लॉ और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में कॉन्ट्राडिक्ट हुआ तो किसको फॉलो करना है हमको, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, सॉरी लॉ को, लॉ ऊपर होता है। तो मान लिखेंगे आप law prevail, law prevail over accounting standards. Okay, law prevail over accounting standards. Write down there. Point number A, efforts will be made to issue accounting standards which are in conform, okay, which are in conformity with the provisions of the applicable laws, customs, usages and business environment of our country. However, however, if due to subsequent amendments in the law, subsequent amendment in the law, a particular accounting standard is found to be not in conformity with such law, such law. Okay, या आप लोग के मेरे मेन मतलब जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बुक है मेरे यहाँ पे पेज नंबर फिफ्थ है, तो आप ये फॉलो करना, जैसा मेरा चल रहा है बस उसी फ्लो में आप चला प्रॉपर। वैसे पेजेस भी जहाँ जहाँ कुछ चार्ट से सब आएंगे, ब्लैंक पेजेस दिए हुए, ठीक है। आपको बुक में ही लिखना है, क्लास बुक में, जो दूसरी बुक में लिखना रहेगा नोटबुक में मैं कहूँगा। तो अभी फिलहाल आप शायद हो सकता है कहीं और लिख रहे हो, लेकिन जिन बच्चों के पास आ गई बुक प्रॉपर अपने इसी में लिखेंगे, ठीक है। पेज नंबर फिफ्थ दिख रहा है, हाँ, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बुक का। Okay, is found to be in conformity with such law will prevail, prevail and the law and the law and the financial statement and the financial statement should be should be prepared in conformity with such law. Okay, done. तो अगर कभी कॉन्ट्रडिक्शन हुआ, ये ध्यान में रखा जाता है जब कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाता है कि लॉ के साथ कॉन्ट्राडिक्ट ना, हम ये थोड़ी ना बोले कि कल तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करती है हमारी सीए, कौन करती है ये इश्यू सब मैं आपको बताऊंगा। कुछ accounting standard ministry of corporate affairs करती है, हाँ वो मैं सिखाऊंगा आज आपको, और कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारी सीए इंस्टीट्यूट करती है। वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स करती है तो भी कंसल्ट करती है हमसे, वो कंपनीज के लिए करती है, अपन आगे देखेंगे। लेकिन जो भी करे तो जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू करे जाते तो उसको ये ध्यान में रखते लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करेंगे। ये नहीं बोलेंगे कि हमारे जो कंट्री का लॉ है, और ये बोले कि हम तुमसे कॉन्ट्राडिक्ट करके अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाएंगे, तुम कुछ और कहते हो लॉ है ना, हम बोलेंगे हम कुछ और कहेंगे, ऐसा नहीं हो सकता, उसको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकते। लेकिन कभी ऐसा हो गया कि हमने कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना ली और कोई कॉन्ट्राडिक्ट नहीं लॉ से, लॉ से हम कॉन्ट्राडिक्ट कर भी नहीं सकते कि लॉ प्रिवेल, लॉ हमेशा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से ऊपर ही रहेगा, ठीक है। लेकिन कभी हमने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाए, लॉ में अमेंडमेंट आ गई, मैं let me give an example. मैं कहता हूं कि हमने जब इन्वेंट्री बनाया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2, तो फीफो मेथड बोले वेटेड एवरेज मेथड। कल तो कानून कहता है अगर नहीं नहीं सर फीफो मेथड अलाउ नहीं है, फीफो मेथड अलाउ नहीं, तो अगर फीफो मेथड अलाउ नहीं है तो हम ये नहीं बोल सकते कि नहीं नहीं हमने तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में अलाउ कर दिए, we can not contradict with law. तो उस केस में लॉ प्रिवेल करेगा, लॉ जो बोलेगा वो हमको फॉलो करना रहेगा। ओके, अब हम लोग आते हैं बड़े ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन पे कि स्टैंडर्ड्स की, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की किस तरीके से वो बनाए जाते, किस तरीके से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बनाए जाते। ठीक है बच्चों, just give me 1 minute, yes ठीक है। सो किस तरीके से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाते, कोई भी चीज को प्लीज मत रटना। अब आपके नोट्स में अगर आप देखोगे ना तो यहां पर आप लोगों को पेज नंबर 10 में दिया हुआ है पूरी स्टेप्स की अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनता कैसे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनते कैसे, उसको आपको यहाँ पे दिया। लेकिन मैं आपको वहां पे लिखते जाऊंगा हेडिंग और उसको एक्सप्लेन करूंगा, तो प्लीज चीजों को रटना मत। मैं आपके स्टेप्स बता दूं कि कैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनता है, वो आपको ध्यान से मेरी बात सुनना रहेगा। ओके, उसके बाद फिर हम बड़े important discussion applicability of accounting standards पे आएंगे। अब ध्यान से अब आप मेरी बात सुनेंगे। मैंने कहा कि हमको भी कुछ स्टेप्स ख्याल रखना हम लोगों को, और वो स्टेप्स हमारी 8 स्टेप है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनते कैसे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनते कैसे। सो यहां पे मैं लिख लेता हूं पहले standards, accounting standards, accounting standards setting process. Setting process का मतलब कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनते कैसे। अब बहुत अच्छे से समझना है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनते कैसे। सबसे पहले मैंने लिखा सर कि स्टेप, और रटना नहीं है, रटना कोई भी नहीं आपको, सिर्फ समझना है कि अच्छा ये पहली स्टेप है, दूसरी स्टेप है, बस इंफॉर्मेशन रहना चाहिए आपको, कोई भी चीज नहीं रटना है आपको, ठीक है। सबसे पहले स्टेप नंबर 1 यहां पर मैं लिखता हूं कि यहां पे हमने ये तय करे कि हम लोगों को कौन से एरिया में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है। तो यहां मैं पहले लिख लूं step number 1, step number 1 identification, identification ऑफ एरिया। आप ये पता लगाओ कि आपको कौन से आइडेंटिफिकेशन ऑफ एरिया का मतलब आप ये पता लगाओ कि आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन सी चीज में जरूरत है। क्या ये सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो 29 तक है, क्या ऐसा हुआ कि ऑल ऑफ ए सडन एक दिन सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आ गए? नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हुआ। एक दिन वो सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं आए, वो टाइम बाय टाइम। देखो यहाँ पे आपके नोट पेज नंबर 12 पे ये दिए हुए, ये रेफरेंस पर्पस के लिए दिए हुए यहाँ पे। तो आप लोगों को उसने कहा यहाँ पे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है आपके यहाँ पे, पहला अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कब आया बच्चे? पहला अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपका यहाँ पे डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी एक अप्रैल, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1993 को आया है। अच्छा, यहाँ पे पहला अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आया डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी में, फिर एएस टू इन्वेंट्री पे आया फर्स्ट ऑफ अप्रैल 99 को, कैश फ्लो स्टेटमेंट आया फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2001 को। ऐसे अलग अलग डेट पे आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आए। तो क्या ऐसा हुआ कि ऑल ऑफ ए सडन ऐसा हुआ? नहीं नहीं नहीं, जब जब उनको लगते हैं कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आते गए, तो ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके जब जब उन्हें लगा ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आते गए, तो उन्होंने को उनको ये लगा कि नहीं, ये एरिया में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है। उन, उनको लगा, सीए इंस्टीट्यूट को लगा इन्वेंट्री में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है, उन्हें लगा नहीं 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 फिक्स एसेट में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है, सेगमेंट रिपोर्ट। तो जब जब लगते गया उन्होंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करते। तो सबसे पहले तो हमारी सीए इंस्टीट्यूट को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि हमको आइडेंटिफिकेशन ऑफ ब्रॉड एरिया, कि कौन से एरिया में हमको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है। तो क्या चीज होती है, सबसे पहले ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सीए इंस्टीट्यूट ने भी एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड बना के रखा है। सीए इंस्टीट्यूट ने हमारे क्या करके रखा है, एक सेकंड, सीए इंस्टीट्यूट ने भी हमारे, जस्ट गिव मी वन, तो हमारी जो सीए इंस्टीट्यूट है उसने क्या कर रखा है कि एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड बना रखा है। उसने कहा कि नहीं नहीं नहीं, हम एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड बनाते और उस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड का काम है। तो सीए इंस्टीट्यूट में भी हमारे एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड अलग से होता है। जब आप सीए बन जाओगे ना तो आपको बहुत से मेल भी आएंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड से। अब यहाँ पे क्या चीज होगी आपकी accounting standard board, accounting standard board बनाना, और वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड की जिम्मेदारी है कि वो एरिया फाइंड आउट करे कि यहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड की जिम्मेदारी है कि वो क्या करे कि एरिया फाइंड आउट करे कि कहां कहां पर उनको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है, कौन कौन से एरिया में। और एक और चीज, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं मंजीत, वो एक के बाद एक सीक्वेंस में इश्यू करते हैं, लेकिन कभी लगता है कि कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को रिवाइज करना है तो फिर उसको रिवाइज भी करना पड़ता है, ठीक है। तो फिर वो डेट्स आगे पीछे हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल कोई 94 में आया, फिर बाद में चल के अपने को 2004 में लगा कि नहीं उसको चेंज करना है कोई, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में भी चेंजेस हो जाते हैं, अमेंडमेंट्स आ जाते हैं, तो फिर वो डेट बाद वाली रिफ्लेक्ट होती है, इसलिए वो ठीक है। तो सीक्वेंस कभी हो सकता है वो ब्रेक दिख रही होंगी आपको, क्योंकि उसमें कभी रिवाइज होते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब रिवाइज होते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपने जो पहले करे थे वो कोई और डेट पे था, फिर बाद में आपने रिवाइज करे तो कोई और डेट पे, ठीक है। अब ध्यान से सुनेंगे, तो सबसे पहले मैंने कहा कि बताओ बताओ कि कौन कौन से एरिया में हमको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है। तो जब जब इनको लगा, किसको लगा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड को, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड को लगा कि ये इंस्टीट्यूट ने हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड बना रखा है, तो identification of broad areas by accounting standard board for formulation of accounting standard, कि कौन से एरिया में हमको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है, क्या हमको इन्वेंट्री पे जरूरत थी तो आया, फिर कैश फ्लो स्टेटमेंट, अलग-अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, बहुत से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे आते गए। तो सबसे पहले तो ये तय करना पड़ेगा कि कौन सी, जैसे एग्रीकल्चर के ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अभी इंडिया में है, यहां पर अपने को नहीं है नॉर्मल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो एग्रीकल्चर के ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं है, तो अभी नहीं लग रहा है कि नहीं कि हमको जरूरत है करके, तो उन्होंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उस पर नहीं लगा, कभी लगेगा तो उसके ऊपर फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो बनेंगे। तो ऐसी कई चीज होती है जिसके ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं रहता, लेकिन जब लगता है आगे चल के कि उसके ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होना चाहिए तो फिर उस पर क्या करते हैं वो लोग, उसके ऊपर भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो लेके आते। ये रही हमारी पहली बात कि हमने क्या करे बच्चों, हमने आइडेंटिफाई करे। क्या आइडेंटिफाई करे कि हमको कौन से एरिया में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है, वो सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन होता है। और उसके बाद फिर सेकंड स्टेप जो हमारी होती है, सेकंड स्टेप जो हमारी होती है वो कहती है हमसे step number two, step number two वो कहती है हमसे constitution, constitution of study group. इसका मतलब ये ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड जो हमारे सीए इंस्टीट्यूट का, सीए इंस्टीट्यूट में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है। सीए इंस्टीट्यूट में मैंने क्या कहा, एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड बनाया। अब वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड एक स्टडी ग्रुप बनाता है। अब यही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ने क्या करा, एक यही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ने एक स्टडी ग्रुप बनाया और उसमें अपॉइंट करा लोगों को, और उन लोगों को बोला कि चलो चलो चलो, पहले तो स्टडी ग्रुप बनाया, उन लोगों को बोला कि चलो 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 बेसिक अब आपको क्या करना है, बेसिक इसमें आप, इसमें उन लोगों को बेसिक चाहिए, पहले तो ग्रुप बनाते हैं कि अब आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉर्म करना है। हमने तय कर लिए कि कौन से टॉपिक पे करना है हम लोगों का अकाउंटिंग। उसके बाद क्या कर रहे हैं हम, एक ग्रुप बना रहे। ये कौन बना रहा है ये ग्रुप, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ही ये ग्रुप बना रहा है कि अब ये आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉर्म करना है। और ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, फिर ये जो ग्रुप होता है, ये ग्रुप क्या करता है बच्चों, ये ग्रुप को फिर ये बनाते हैं step number three, step number three ये ग्रुप आता है preparation, preparation of draft and its circulation. क्या करता है कि ये बनाता है भाई फिर एक ड्राफ्ट, और ये ड्राफ्ट बनाते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का। हमने अभी फाइनलाइज नहीं हुआ है, सबसे पहले अपन ने एरिया फाइंड आउट करें कि कौन से एरिया में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है।
सेकेंड स्टेप अपन ने क्या करे कि उसमें एक ग्रुप बना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ने, और उनको जिम्मेदारी दी गई कि भाई चलो अब आप काम शुरू करो इसमें अकाउंटिंग, अब आपको बनाना है, हमको क्या बनाना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। और फिर वो एक ड्राफ्ट बनाते, और ये ड्राफ्ट को क्या करते, ड्राफ्ट तो बनाते ही बनाते, और इस ड्राफ्ट को वो सर्क्यूलेट करते। सर किसे सर्क्यूलेट करते, अलग-अलग लोगों को सर्क्यूलेट करते, मतलब जो इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहता हूं कि इन लोगों ने क्या करे कि इसको सर्क्यूलेट करे, किसे सर्क्यूलेट करे, इन्होंने बोले कि सेबी के पास इन्होंने अपने अकाउंट जो प्रिपेयर करे इसको क्या करे, इन लोगों के पास भेजे कि ये लो सेबी, और सेबी के पास भेजे इन लोगों ने कि आपके पास ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ड्राफ्ट है, अभी फाइनल नहीं हुआ है, ये ड्राफ्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, फाइनल नहीं हुआ है। और उसके बाद और जो जो भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जैसे कि सीएजी से कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के पास इन लोगों ने ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को, ड्राफ्ट वाले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को भेजे। उसके बाद फॉर एग्जांपल उन लोगों ने भेजे इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को किसके पास भेजे, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के पास भेजे। ऐसे कई लोगों को भेजते और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के बाद ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भेजो, इसको सर्क्यूलेट करा गया और हमने कहे कि बताओ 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 आपका इस पे ओपिनियन क्या है। अभी तो ड्राफ्ट ही है ना, बना तो नहीं है। पहले तो इंस्टीट्यूट ने हमारे एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड बना के रखती है। हो सकता है कल तो मैं आपसे आज बात कर सकता हूं, हो सकता है कल तो उस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड के आप हेड रहो, क्या पता आज किसने से देखा दस साल बीस साल बाद। और उसके बाद वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड फिर एक ग्रुप बनाता है, उस, उनको कहा जाता है कि आप ड्राफ्ट करो। वो ग्रुप क्या करता है, ड्राफ्ट करता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाता है, जिनको बहुत सालों के एक्सपीरियंस रहता है वो रहते वो अकाउंट, फिर वो ड्राफ्ट कर रहे और उसको सर्क्यूलेट करते अलग-अलग इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन को। फॉर एग्जांपल सेबी, आरबीआई भी आती है इसमें, RBI, control and auditor general of India, ministry of corporate affairs, हम उन लोगों को इसे सर्क्यूलेट कर रहे हैं और उसके बाद हम पूछते आपकी इसमें राय क्या है, तो आ, उनका फिर क्या लेते बच्चे, ओपिनियन लेते। तो स्टेप नंबर फोर हमको बताता है कि इनका ओपिनियन क्या है। So ascertainment, okay, ascertainment of views of different, of different bodies on different bodies on draft. तो ये जो ड्राफ्ट हमने बनाए हैं उसमें उनका ओपिनियन मांग रहे हैं। सर ये ड्राफ्ट तो बन गया, हमने भेज भी दिए, हमने भेज भी दिए, ओके। सो हमने क्या करे कि हम लोगों ने इनको ये सर्कुलेट करे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो ड्राफ्ट करा गया, और उनको बोले कि आप अपना ओपिनियन दो कि आपकी क्या राय है। तो सेबी को भेजे, control and auditor general, ministry of corporate affairs को हमने भेजे, ओके।
अब पहला स्टेप क्या आती, आइडेंटिफिकेशन ऑफ एरिया, कि किसमें हमको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है। दूसरा, हमने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड तो पहले हमारी सीए इंस्टीट्यूट ने बनाई। दूसरा, फिर वो क्या कर रहा है वहां पे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ने एक ग्रुप बनाया और उनको ये जिम्मेदारी दिया तीसरी स्टेप में कि आप प्रिपेयर करो ड्राफ्ट, और वो ड्राफ्ट को फिर क्या करे उन लोगों ने, सर्क्यूलेट भी करे, सर्क्यूलेट करे, सेबी को करे, कंट्रोल एंड ऑडिटर जनरल को करे, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को करे। तो यहां पे उन लोगों ने अलग-अलग लोगों को ड्राफ्ट सर्क्यूलेट करे। इन लोगों ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड यहां पे ड्राफ्ट करे। ड्राफ्ट करे मतलब क्या हुआ, बना नहीं है, बना नहीं है भाई, बना नहीं है, अभी ड्राफ्ट करे, सिर्फ लिखा गया, फाइनलाइज नहीं हुआ है, फाइनलाइज हुआ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं हुआ है, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को सिर्फ अभी ड्राफ्ट करा गया, तो वो फाइनलाइज नहीं हुआ, ड्राफ्ट कॉपी है। और उस ड्राफ्ट कॉपी को वो भेज रहे, वो क्या कर रहे, भेज रहे, वो भेज रहे अलग-अलग लोगों को। उन्होंने आरबीआई को भेजे, सेबी को भेजे, कंट्रोल एंड ऑडिटर जनरल को भेजे, उन्हें मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को भेजे, और उनसे ओपिनियन पूछ रहे भाई कि बताओ फोर्थ स्टेप के दी ascertainment of views of different bodies on draft. वो ड्राफ्ट का मतलब ये होता है कि अभी फाइनलाइज नहीं है, वो एक रफ है, ड्राफ्ट करा गया, सिर्फ लिखा गया, फाइनलाइज नहीं है। और फिर इन लोगों से पूछता है, राय ली जाती है कि आपकी राय क्या है, आप हमको बताओ, आपका इस पे ओपिनियन क्या है। उसके बाद उनके ओपिनियन कलेक्ट करे जाते। ये जो ड्राफ्ट कॉपी पे क्या किया, पहले सर्कुलेट करा गया और फिर उनके ओपिनियन लिए गए, उनके व्यूज लिए गए कि आप बताओ कि आपका क्या कहना है, आपको कुछ लगता है इसमें गलत तो आप कहिए, आप अपनी राय दीजिए, उनसे पूछा जाता है। अगर आपको लगता है कुछ गलत है तो उसमें बताए कि भाई इसमें कोई सुधारना है, कुछ आपको लगता है कि गलत है, उनका ओपिनियन लिया। अल्टीमेटली सीए इंस्टीट्यूट के हाथ में है, लेकिन ओपिनियन वो सबके लेते। अब उसके बाद क्या होता है आगे, नेक्स्ट स्टेप ओपिनियन लिए। उसके बाद आती है हमारी step number fifth, finalization of, finalization of exposure draft, exposure draft. Okay, मैं एक्सपोजर ड्राफ्ट को ईडी लिख ले रहा हूं, जस्ट वन मिनट, फिर मैं आपके पॉइंट बता रहा हूं। उसके बाद step number six, comments received on exposure draft. Okay, अब ध्यान से आप मेरी बात सुनिए। मैंने कहा कि फोर्थ स्टेप में हम लोगों ने व्यूज लिए, ओपिनियन दिए उन लोगों के, और उसके बाद ये जो ड्राफ्ट था, फॉर एग्जांपल अपन कहते हैं कि स्टडी ग्रुप ने ये ड्राफ्ट बनाया था, तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ड्राफ्ट, इस ड्राफ्ट को आपने पहले क्या करे, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का ड्राफ्ट था भाई, इसको अलग-अलग लोगों को भेजे, उन लोगों की राय ली गई कि बताओ बताओ आपकी क्या राय है। ये हम लोगों ने किस किस को भेजे, बहुत लोगों को भेजे, सेबी को भेजे, control and auditor general, ministry of corporate affairs, RBI, stock exchange, अलग-अलग लोगों को भेजा जाता है। उसके बाद हमने उनकी राय ली गई और उस राय के बाद जो कमेंट रिसीव्ड हुए, ओके, कमेंट हमने उनके राय ली, तो उसके बाद क्या करें, <clears throat> वहां पे हमने फाइनलाइजेशन ऑफ एक्सपोजर, आपने फाइनलाइजेशन ऑफ एक्सपोजर करे यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे फाइनलाइजेशन ऑफ एक्सपोजर को finalise and comment receive in exposure draft. उसके बाद कहता है कि जो भी हमको उस पे कमेंट रिसीव्ड, इसको क्या कहते हैं, आपने एक बार ड्राफ्ट आपने रेडी करे, अलग-अलग लोगों को उनके व्यूज दिए, उसके बाद और कमेंट रिसीव जाते काउंसिल मेंबर को भी भेजा जाता है। हमारी जो सीए इंस्टीट्यूट की काउंसिल मेंबर होती है उनको भी हम भेजते और उनके भी क्या कहते हैं, कमेंट रिसीव्ड करते। इनफैक्ट ये जो आपने फाइनलाइजेशन जब एक्सपोजर ड्राफ्ट जब आप लोग का होता है तो इसमें क्या होता है कि इसमें फाइनलाइज के पहले जो सीए इंस्टीट्यूट की जो मेंबर्स है, जब आप सीए बनोगे you will also get the mail, क्या फाइनलाइज हो रहा है, कि आपका क्या ओपिनियन है इसमें। काउंसिल मेंबर को भेजा, आप अपने कमेंट दो, ये ड्राफ्ट करा गया, आप अपना कमेंट दो, तो उसके ऊपर भी वो भेजते। अब उसके बाद हम लोग आते, हमने सबसे पूछ लिए, उसके बाद हम लोग पूछ जो हमारी नेक्स्ट स्टेप है that is step number seventh. Step number 7 में हम लोग क्या कर रहे हैं, मॉडिफिकेशन ऑफ द ड्राफ्ट। अगर जरूरत पड़े, अगर जरूरत पड़े तो उस ड्राफ्ट में बदलाव भी आ सकता है। क्यों? क्योंकि हमने बहुत लोगों को भेजे ना। सबसे पहले क्या करें कि सबसे पहले तो आपने एरिया फाइंड आउट करे कि कहां अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है। उसके बाद क्या करें, आपने स्टडी ग्रुप बनाए, वो स्टडी ग्रुप ने ड्राफ्ट को बनाया, उसको सर्कुलेट करा, फिर सर्कुलेट करे तो उन लोगों के फिर ओपिनियन आए, उसके बाद फिर उसको फाइनलाइज करे, लेकिन फाइनलाइजेशन के बाद क्या करे, फिर कमेंट रिसीव करे और एक्सपोजर ड्राफ्ट किससे, काउंसिल मेंबर से कर रहे, मेंबर से कर रहे, आप अपना ओपिनियन दो और लोगों से कर रहे, चार्टर्ड अकाउंटेंट से मिले। उसके बाद अगर उनको लगता है कि नहीं यार और कुछ इसमें बदलाव की जरूरत है, तो फिर क्या होता है, उसके बाद फिर मॉडिफिकेशन, तो भी वो ड्राफ्ट में मॉडिफिकेशन करते हैं। और अगर वो लगा कि मॉडिफिकेशन करे बाद, उसके बाद finally last step that is step number 8। Step number 8 में issue of accounting standard, issue of accounting standard. एक चीज क्या रखना है, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अभी आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा। दो तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं। कितने तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं? दो तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं। तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो दो तरह के होते हैं, एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं आपके कॉर्प-, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज, ये अभी आप थोड़ी देर में हमने पढ़ने वाले non corporate entities. Non corporate entities का मतलब क्या होता है? नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी मतलब other than company, for example partnership firm, trust, उन लोगों की बात करें, ये उन लोगों के लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं। और एक होते हैं आप लोगों के कॉर्पोरेट एंटिटीज, एक कौन होते हैं आपके कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट एंटिटीज। तो ये नॉन, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज के केस में कौन इश्यू करता है? वो हमारी सीए इंस्टीट्यूट ही इसको इश्यू करती है, तो आईसीएआई ही इश्यू करती है। लेकिन in case of corporate entities MCA issue करती है in consultation with, okay, in consultation with, in consultation with the The NFRA. What is NFRA? NFRA, National Financial Reporting Authority. तो एक गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन है वो एनएफआरए। तो in case of corporate entities, तो भाई कोई अगर कॉर्पोरेट एंटिटीज मतलब कंपनी, नॉन कॉर्पोरेट मतलब other than company, non corporate मतलब पार्टनरशिप फर्म है ना, trust, proprietorship firm, all these are non corporate entities. Corporate entities का मतलब कि जो कंपनीज है बेटा, तो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज में हमारी सीए इंस्टीट्यूट इश्यू करती है, लेकिन कॉर्पोरेट एंटिटीज में केस के उनको जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रहते हैं वो कौन इश्यू करता है? वो एमसी करते हैं, गवर्नमेंट का हो जाता है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स आ जाती है वहां पे। और ministry of corporate affairs central government का डिपार्टमेंट है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स करती है इन कंसल्टेशन विद एक organisation national financial reporting authority, उनसे करते। ओके, समझ में आई चीज आपको? ड्राफ्ट एंड एक्सपोजर ड्राफ्ट में क्या फर्क है? ड्राफ्ट आपने पहले रफ लीजिए, कमेंट जब रिसीव करते हैं आप सबसे, उसके बाद फिर उसको फिर आप फिर से चेंजेस करते है ना उसको आप, that is exposure draft. Okay, समझ में आई चीज आपको? तो इस तरीके से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू। अब मैंने ये सोचा कि ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते क्या है, जब जब लगते कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हम लोग इशू करते गए, ये चीज समझ में। लेकिन हम लोगों ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो जो टॉपिक पे लगा उस टॉपिक पे इशू करते गए, लेकिन क्या ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सबको एप्लीकेबल होता है क्या? मैंने कहा आपसे कि क्या ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सबको एप्लीकेबल होता है क्या? आप खुद सोचो, अपने आसपास सोचो, आपके घर के पास कोई छोटा सा किराना के शॉप है, क्या सर उसे भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल होता है कि? जरा सोचो बेटा, आपके घर के पास एक छोटा सा कोई किराना शॉप है, क्या उसे भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल होता है कि? आप मुझे ये बताओ। अच्छा एक और चीज मैं आपसे, ओके देखो step number fifth and six, yes बेटा, फिफ्थ एंड सिक्स में क्या होता है कि आपने पहले व्यू, आपने जो आरबीआई ये सब के आपने ओपिनियन दी, उसके बाद बेटा आप फिर से काउंसिल मेंबर को, फाइनलाइजेशन एक्सपोजर ड्राफ्ट मतलब काउंसिल मेंबर को भेजते और उनको बोलते कि आप बताओ कि इसमें सब सही है, ठीक है। काउंसिल मेंबर मतलब मैं सीए इंस्टीट्यूट की होते, फिर कमेंट उनके रिसीव्ड होते, कमेंट रिसीव्ड ऑन, फिर उसके ऊपर कमेंट कौन कमेंट रिसीव करे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड। तो बनाई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड रहा जो कि सीए इंस्टीट्यूट के अंडर में आता है, तो उसने पहले सर्कुलेट किया, लोगों के ओपिनियन पूछा, उसके बाद फाइनलाइज करा, मगर फाइनलाइज करते वक्त भी किसको भेजा, काउंसिल मेंबर्स को, उनके ओपिनियन दिया। उसके बाद उस पर जो कमेंट रिसीव्ड हुए स्टेप नंबर फिफ्थ में आप सिक्स में देखेंगे, उसके बाद सिक्स में उनके जो कमेंट रिसीव्ड हुए, उसके बाद भी उसको भी ध्यान में रखते, उसके बाद अगर उसको मॉडिफिकेशन की जरूरत होती है बेटा तो फिर वो मॉडिफिकेशन करते स्टेप नंबर सेवेंथ में। समझा आपको? ठीक है, ओके क्लियर। नाउ अब मैं सोचता हूं कि क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सबको एप्लीकेबल है क्या? आप छोटा सा व्यापारी, आप सोचो अपने घर के पास आसपास कोई वहां पे अब आई डोंट नो कि आपके इधर क्या कहते हैं, मैं कहीं कोई उसको गोलगप्पे कहते हैं, कोई गुपचुप कहते हैं, छोटा सा ठेला लगा के बैठा है, उसको बोलेंगे कि नाउ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल, उसको एप्लीकेबल है या नहीं है वो अपने को पता करना पड़ेगा ना। बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन है जिनके करोड़ों के बिजनेस है, है ना, 500 करोड़ का टर्नओवर है, तो क्या उनको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल है या नहीं है वो अपने को यहाँ पे डिस्कस करें। किसको एप्लीकेबल है भाई, और अगर एप्लीकेबल है तो क्या सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एप्लीकेबल है क्या? अगर एप्लीकेबल है तो क्या सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एप्लीकेबल है क्या? क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स तो बहुत से 29 उसमें से दो एबॉलिश हो गए, इफेक्टिवली 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। तो क्या ये 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या सबको एप्लीकेबल है क्या? 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या ये सबके सबको एप्लीकेबल है क्या? वो अपने को देखना पड़ेगा, है ना। तो अपने को ये चीज देखना है कि सर ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसको एप्लीकेबल है, अगर है तो कितने हैं, है ना, कितने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, क्या पूरे हैं कि कुछ है, कितने, क्या कुछ उसमें माफी दी गई कि ये मत फॉलो करो, ये फॉलो करो, तो वो चीजें अब अपने को डिस्कस करना पड़ेगा। तो अब अपन आते एप्लीकेबिलिटी ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे, लेकिन उसके पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चन, आपके ना नोट्स में यहाँ पे एमसीक्यूज भी दिए हुए, ठीक है। तो पेज नंबर जो आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बुक है, पेज नंबर 22। अब मैं आपसे पूछता हूं, आप मेरे को क्या करोगे, जवाब आप खुद देना, मैं बताते जाऊंगा, लेकिन आपको और जवाब देना रहेगा। ये इंस्टीट्यूट के न्यू स्टडी मटेरियल में accounting standard for non corporate entities in India. अच्छा, ये अभी मैंने पढ़ाया नहीं ना एप्लीकेबिलिटी, वैसे अभी थोड़ा सा कह दिया मैंने आपको, आप बता सकते हो कि नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी जो है इंडिया में उसके लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन इश्यू करता है? नॉन कॉर्पोरेट, अब भी बोला 2 मिनट हुए, सेंट्रल गवर्नमेंट का, हाँ वेरी गुड मंजीत, इसको कौन कहती है? Institute of chartered accountants of India, ठीक है। सी पॉइंट विजय करेक्ट, मंजीत सही। चलिए अब आप मेरे को बताओ दूसरा बेसिक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या है? Harmonise accounting policies and eliminate the non comparability of financial statement. बात तो सही है, समानता लाता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और एलिमिनेट करता है नॉन कंपैरेबिलिटी, मतलब कंपेयर आप कर पाते हो। कृष्णा सही जवाब, लक्ष्य सही जवाब, हिमानी, सिद्धेश, प्राची, भोला, गगन भोला, ओके ओके करेक्ट। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, इसका जवाब दो सेकंड वाले का, improve the reliability of financial statement, आपको क्या लगता है? C point both A and B और manipulate the data for management. क्या काम है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का? मैनिपुलेट करना काम है कि हार्मोनाइज करे चीजों को, मतलब समानता पे लेकर आए एक जैसा, और इंप्रूव करे कि रिलायबिलिटी मतलब उससे हम भरोसा करते हैं। आपको क्या आंसर लगता है? The answer is C, second का सी सही का है, कृष्णा सही, लक्ष्य, विजय, अंकित करेक्ट। तो ये है, इसका भी आंसर क्या है? सी। ओके, अब आप मेरे को बताओ थर्ड का, ठीक है, चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, जो कि आपके सात करोड़ का क्वेश्चन, ठीक है। अब फाइनल चारों में से एक बता रहे हैं, it is essential to standardize the accounting principle and policies in order to, क्या रहना चाहिए? ट्रांसपेरेंसी, मतलब हाँ हाँ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लाना जरूरी था, उसको स्टैंडर्डाइज करना जरूरी था। अच्छा जवाब दे दिए तुमने थर्ड का डी, अमन करेक्ट। ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए, कंसिस्टेंसी, कंपैरेबिलिटी। तो आप देखोगे कि ट्रांसपेरेंसी रहती है भाई, अगर एक जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सब फॉलो करें, कंसिस्टेंसी रहती है, जो बोला गया उसी को अपन हर साल फॉलो करें और कंपेयर कर पासे, इसलिए आंसर क्या है इसका? सोहेल करेक्ट जवाब, कृष्णा करेक्ट जवाब, विजय करेक्ट जवाब, श्रेया करेक्ट जवाब। तो therefore the answer is D। सही जवाब दिए Paramesh, all of the Paramesh, okay सही जवाब, ठीक है, करेक्ट। तीसरे का है डी। अब आप बताओ फोर्थ वाला मेरे को, ठीक है। Which committee is responsible for approval of accounting standard and their modification for the purpose of applicability of, ठीक है। अब यहां पे applicability to companies, अरे सर ये कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं, किसको अथॉरिटी है वो सब? हमारे नॉर्मल नॉन कॉर्पोरेट में हमारी सीए इंस्टीट्यूट, लेकिन कॉर्पोरेट केस में नहीं है। कॉर्पोरेट केस में कौन आ जाता है जरा सोचो, सोचो इसमें से कौन कॉर्पोरेट के केस में मॉडिफिकेशन इश्यू ये सब करता है, जल्दी जल्दी जवाब देंगे। करेक्ट, कॉर्पोरेट के केस में कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। कौन करता है बच्चों? Ministry, what is MCA? Correct, Sanchi सही जवाब, अमन करेक्ट जवाब। Ministry of corporate in case of corporate, correct जवाब, ओके। नहीं, एक बच्चा कहते हैं एनएफआरए, एनएफआरए नहीं करती, एनएफआरए से कंसल्ट करती है बेटा, ठीक है। रचना सही जवाब, एनएफआरए से कंसल्ट करती है, ठीक है जी। सिद्धेश ने कहा, निखिल, हिमानी, ठीक है, करेक्ट करेक्ट। तो एनएफआरए से कंसल्ट करती है, मगर ultimately ministry of corporate affairs के हाथ में, ठीक है। अब देखो अप्रूवल, रिस्पॉन्सिबल फॉर अप्रूवल ना, अप्रूवल तो वही करेंगे हमारी, कौन? Ministry of corporate affairs. अब ना फिफ्थ वाले पे आओ, फिफ्थ वाला कहता है आपसे global standard facility. What is global standard? International financial reporting standard sir, international financial reporting standard. उससे क्या होता है, कल ही बताया था तुम लोगों को मैंने, कल ही ये चीज के बारे में बात की थी अपन ने कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड क्यों फॉलो करते, cross border flow of money, दूसरे कंट्री से पैसा आएगा, या कंपैरेबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट होंगे, पूरे दुनिया में एक जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रहे तो कंपैरेबिलिटी होगी। उसके बाद वो कहते हैं uniformity and transparency of financial statement. हाँ करेक्ट जवाब सोहेल, राजोरा है ना, करेक्ट जवाब, correct. Therefore the answer is D, all of the above. लेकिन अब सिक्स्थ पे मत जाना, वो एप्लीकेबिलिटी के ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो मैं सिक्स्थ के ऊपर आगे, आगे आता हूं। और आपने भी अकाउंट, ये जो एमसीक्यू है आपको सिर्फ टिक करना रहेगा आप यहाँ इस पे, ठीक है। अब यहां पे हम लोग आते वापस आओ। अब मैं आपको कोई और चीज पढ़ाने जा रहा हूं, मैं ये लिख रहा हूं पेज नंबर सिक्स पे, मैं जान के लिखाता हूं बेटा ये चीजें ना लिखना, ये भी ना चार्ट बना, अभी मैं चार्ट बनाऊंगा यहाँ पे, तो वो चीजें याद रहती है। एग्जाम के पहले चार्ट आपको देखने जाओ, कैसे रिवाइज करना मैं आपको समरी बना के दिखे दूंगा मैं हर चैप्टर में, तो हर चैप्टर में समरी बना के दूंगा, वो आपको पढ़ के जाना पड़ेगा एग्जाम के पहले। तो जब आप लोग रिवाइज करोगे आखिरी में सिर्फ वो समरी देखना है आपको, और जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे उस चैप्टर के वो क्वेश्चन देखना, दैट्स इट। तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है कि भाई रिवाइज कैसे कर रहे हैं अपन, ठीक है। चलिए भाई अब अगले चीज पे हम लोग आते हैं, that is applicability of accounting standard in India. तो मैं यहां हेडिंग दे देता हूं पहले एप्लीकेबिलिटी, पहले मैं लिख लूं यहां पे एप्लीकेबिलिटी, जस्ट वन मिनट, यहां पे लिख लेता हूं मैं applicability of accounting standard in India. ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है बेटा, ठीक है। अब अपने को यह तय करना है सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो बहुत सारे हैं, बहुत से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, क्या ये सबको एप्लीकेबल है क्या सब, क्योंकि एंटिटी बहुत, बहुत सारे हैं, अगर है तो क्या सारे हैं कि कुछ माफ है कुछ है, कैसा रूल है, उसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। तो यहां पे एप्लीकेबिलिटी ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, एक चीज ख्याल रखना, आपके सिलेबस में एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंटर लेवल पे, इंड एएस भी सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में रहता है, वही इश्यू करती बेटा। तो अपन यहाँ पे इंड एएस की बात नहीं कर रहे, सीए फाइनल में आपको आईएफआरएस जो है वो भी सीए फाइनल में। अभी किसके बारे में बात करें, अभी अपन बात करें नॉर्मल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के बारे में बात करें। किसके बारे में बात करें? नॉर्मल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वो आपके सिलेबस में, ठीक है। अब ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे। तो यहां पे दो तरह के एंटिटी होते जो बांटे गए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की एप्लीकेबिलिटी के लिए। एक होता है हमारा non corporate entities, non corporate entities, okay. Non corporate entity का मतलब हो जाता है यहां पे एग्जाम्पल की तौर पे पार्टनरशिप, ठीक है, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज। एक सेकेंड मैं यहां पे लिख लूं पहले, example partnership firm पार्टनरशिप फर्म और एग्जांपल ट्रस्ट एक्सेट्रा। और दूसरी कैटेगरी में कौन, कौन आता है? दूसरी कैटेगरी में आता है मैं कॉर्पोरेट एंटिटी, ठीक है, कॉर्पोरेट एंटिटीज। अब इसको कौन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नॉन कॉर्पोरेट के लिए इश्यू करती है? हमारी CA institute by institute of chartered accountants of India ये करते। लेकिन कॉर्पोरेट के केस में क्या होता है, एक आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल करते हुए एमसीए इश्यूड बाय, एक मिनट, कंपनीज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल्स एक है 2021, पहले 26, अरे स्क्रीन पे दिख नहीं रहा आपको, दिख रहा है नहीं दिख रहा है? 2021 लिखा हूं, एक सेकेंड ना, ऐसा ना हो कि दिखे ना, just one minute. Companies accounting standard rules 2021, ठीक है, वो करते कौन है? एमसीए, सेंट्रल गवर्नमेंट में, ठीक है, वो इसको करेंगे। अब यहां पे हमने देखी कि सर यहां पे हम लोग आते हैं, ठीक है, ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे कि मैंने कहा कि हमारे पास पहले ये बात कर ले जो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज है, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज उनके बारे में बात करते। तो हमारी सीए इंस्टीट्यूट ने नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज को चार कैटेगरी में बांटी है। कितने के दिख रहा है? ओके अंकित, चार कैटेगरी में हमने नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज को हमारी सीए इंस्टीट्यूट ने बांटी है, चार कैटेगरी में। पहला उसको वो कहते हैं लेवल वन, इसे क्या कहते हैं? लेवल वन। दूसरा लेवल टू, तीसरा लेवल थ्री, चौथा लेवल फोर। तो कितनी कैटेगरी में बांटा गया? चार कैटेगरी। तो सीए इंस्टीट्यूट ने हमारे नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी है उनको कितनी कैटेगरी में बांट दिया? उनको चार कैटेगरी में बांटा कि चार लोग हैं, कितने लोग हैं? चार अलग-अलग कैटेगरी। लेकिन ये चार कैटेगरी में आ, कैटेगरी में आता कौन आता होगा लेवल वन में, कौन आता होगा लेवल टू में, और कौन आता होगा लेवल थ्री या लेवल फोर में, कौन आता है? क्यों ये इंपॉर्टेंट है कि हम ये लेवल समझे कि कौन से लोग कौन से लेवल पे आते हैं। एंटिटीज में बाहर देखूं तो बहुत से लोग हैं, बहुत से बिजनेसमैन है। आप अपने घर के बाहर जाओ, मार्केट में जाओ, देखेंगे अलग-अलग व्यापारी, बहुत से बिजनेसमैन वहां काम करें, लेकिन उसमें से कौन लेवल वन में आएगा, कौन लेवल टू, थ्री या फोर, कौन इस लेवल में आता होगा। क्यों ये इंपॉर्टेंट है हमें ये समझना है कि कौन किस लेवल में आता है, वो इंपॉर्टेंट इसलिए बच्चों क्योंकि जब हम लोग सॉल्व करते अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो रहते वो डिपेंड रहता है कि किस लेवल पे में आ रहा है। मतलब आई मीन टू से कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे होते हैं जो पूरे के पूरे एप्लीकेबल होते, लेवल 1 को पूरे के पूरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल होते, लेवल 2 को उससे कम, लेवल 3 को उससे कम और लेवल 4 को सबसे कम। तो भाई कितने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल होते वो अपने को समझना है। तो पहले तो ये समझना पड़ेगा अलग अलग लेवल पे अलग अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की एप्लीकेबिलिटी होती है। तो मुझे तो ये समझना पड़ेगा पहले कि एप्लीकेबिलिटी कौन सा एप्लीकेबल होता है नहीं होता है, बात की बात है। मुझे तो पहले ये समझना पड़ेगा कि लेवल 1 का मतलब क्या होता है, लेवल 2 का मतलब क्या होता है, 3 का मतलब क्या होता है, लेवल 4 का मतलब क्या होता है। तो जब ये चेंजेस आए थे 2021 में, तो अब जब ये चेंजेस आए थे सीए इंस्टीट्यूट ने इसे क्या कहा, उन्हें उन लोगों ने इसको एमएसएमई दिए लेवल 2, 3, 4 को। तो मैं पहले लिख दूं, लेवल 2 में जो आते हैं वो मीडियम साइज फॉर्म आते हैं। मीडियम साइज कौन है अपन बात करेंगे। एक लेवल 3 में आते स्मॉल और लेवल 4 में आते हैं माइक्रो, लेवल 4 में आते हैं माइक्रो। तो इसको हमारी सीए इंस्टीट्यूट बुलाती है एमएसएमई के नाम से। एमएसएमई क्या चीज होती है बच्चों? एमएसएमई जो होती है हम लोग की एमएसएम, तो यहां पे एम में आता है पहला माइक्रो, स्मॉल और मीडियम, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम। सो ये आते हैं हमारी एमएसएमई में माइक्रो, स्मॉल और मीडियम। तो इंस्टीट्यूट ने हमारे ये जो लेवल 4 है तो उसमें लेवल 2, 3 और 4 है वो एमएसएमई है, मतलब माइक्रो, स्मॉल और मीडियम ये एंटिटी हमारे लेवल 2, 3 और 4 में आते हैं। तो लेवल 1 में कौन आता होगा सर? लेवल 1 की भी तो बात चल रही है। लेवल 1 में लार्ज आता है, लेकिन सर ठीक है लार्ज एंटिटी आपके लेवल 1 में आते हैं, ये तो ठीक है, आप उसको नाम दे दे रहे हो माइक्रो, स्मॉल है ना, मीडियम, लार्ज, इस तरीके से नाम दे दे रहे हो, वो ठीक है। लेकिन ये लार्ज का मतलब क्या है ना, लेवल 1 में आएगा कौन? लेकिन आप लार्ज बोल रहे हो, लार्ज बोलने से नहीं हो जाता ना, कौन लार्ज भैया, कौन लार्ज? आप बोल रहे हो आप वो लेवल 2 में मीडियम, अरे मीडियम मतलब क्या फिर, है ना, ये क्वेश्चन अराइज है। तो वो अपने को एक एक करके भी अपन डिस्कस करेंगे कि क्या चीज होती है, लेवल 1 का मीनिंग क्या होता है, लेवल 2 का मतलब क्या होता है, लेवल 3 का और लेवल 4 का। तो जब आपको ये लेवल समझ गए कि लेवल 1 का मतलब क्या होता है, लेवल 2 का मतलब क्या होता है, लेवल 3 का मतलब क्या होता है, लेवल 4 का मतलब क्या होता है, ये मतलब समझना जरूरी। इसके ऊपर अपन क्वेश्चन भी सॉल्व होंगे आज अपन क्लास में करने वाले, कुछ होमवर्क भी मिलेगा आपको। अब क्या होगा, जब अपन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू करेंगे तो फिर हर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होता है उस पर मैं आपको बताऊंगा कि ये चारों लेवल में किसको एप्लीकेबल है, कि चारों का एप्लीकेबल है, कि किसको है किसी को नहीं है, कुछ एग्जम्पशंस है क्या। वो जब जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अपन शुरू करेंगे, जब जब मैं बात करूंगा कि ये लेवल को एप्लीकेबल है, लेवल को नहीं है, किसको है किसको नहीं है, अपन बात करेंगे, ठीक है। लेकिन उसके पहले लेवल तो समझना पड़ेगा ना, लेवल 1 2 3 4 क्या, तो वो भी अपन बात करेंगे आगे। लेकिन अभी डिस्कस करेंगे 5 मिनट में इसका मीनिंग क्या होता है 1 2 3 4 का। लेकिन कंपनी के केस में उन लोगों ने ये टर्म यूज नहीं करे लेवल 1 2 3 4, चार कैटेगरी में बांटे नहीं, उन लोगों ने इसे सिर्फ दो कैटेगरी में बांट के रखे। कितनी कैटेगरी में बांटे उन लोगों ने? इसको सिर्फ दो कैटेगरी में बांट के रखे। ओके, कौन सी दो कैटेगरी? उन्होंने इसका नाम दिए नॉन एसएमसीज, नॉन एसएमसीज, ओके, नॉन एसएमसीज और सॉरी, ठीक है, नॉन एसएमसीज और यहां पे एसएमसीज, इसको आपने ध्यान में रखना। तो एक है नॉन एसएमसीज और एक है आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है ना, नॉन एसएमसीज और एसएमसीज। नॉन एसएमसी का मतलब हो रहा है लार्ज, तो लार्ज एंटिटी। तो ये जो लार्ज है ना बेसिकली और लेवल 1 वाले ही है। कौन है बच्चों? जो यहाँ पे लेवल 1 था वो। और इसमें जो होता है ना, यहाँ पे जो आपका नॉन एस एसएम का मतलब होता है आपका स्मॉल और मीडियम। तो नॉन एसएमसी मतलब स्मॉल और मीडियम नहीं है, मतलब कौन है वो? लार्ज है। और आपके एसएमसी का मतलब होता है, एसएमसी का मतलब होता है स्मॉल एंड मीडियम। एसएमसी का मतलब कौन होता है आपका? स्मॉल एंड मीडियम। तो मुझे ये समझना पड़ेगा, मुझे, मैंने वहां पे स्मॉल एंड मीडियम लिखा, ओके, मुझे ये समझना पड़ेगा कि भाई नॉन एसएमसी का मतलब क्या होता है, एसएमसी का मतलब क्या होता है। क्यों? क्योंकि एप्लीकेबिलिटी ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उस पर डिपेंड करता है कि एएस किसको एप्लीकेबल है ना, लेवल 1 2 3 4 किसको एप्लीकेबल है। तो अपन एक एक करके अच्छे से टर्म समझते हैं कि लेवल 1 का मतलब 2 3 4। और मुझे ऐसा लगता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में जो है, ये लेवल के ऊपर एप्लीकेबिलिटी ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे क्वेश्चन आ सकते हैं, स्पेशली एमसीक्यू में। वो आपको पूछ सकते हैं कि ये कौन से लेवल पे आ रहा है, ये सिचुएशन देंगे, ये कौन सा लेवल है, 1 2 3 4 कौन सा लेवल है, वो आपको पूछेंगे, तो अपने को बताना पड़ेगा कि वो कौन सा लेवल है, ठीक है। तो आ सकता है एग्जामिनेशन में इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में वो ये specially applicability of accounting standard जो इस पे मुझे लगता है कि एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है। अब अपन अच्छे से समझते कि होती क्या चीज है, ठीक है, होती ये क्या चीज है, जिस जब ओके स्पेस बस कम ना जाए, 4 पेज मैंने रखा उसके लिए, just give me 1 minute, okay हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, ओके ऐसा ना हो एक page, just give me 1 minute, ठीक है, ठीक है, कोई नहीं, ओके चलिए अब ध्यान से अब आप मेरी बात सुनेंगे। तो सबसे पहले मैं आता हूं यहाँ पे लेवल पे, अब ध्यान से अपन एक एक चीज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पहले अपन किसके बारे में बात करें, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज के बारे में पहला डिस्कशन चल रहा है अपना। So non corporate, non corporate entities which fall in any one or more of the following categories categories at the at the end of the account, relevant accounting period are classified as follows. अब समझना है यहाँ पे अच्छे से समझ। अब ये जरूरी नहीं होता कि कोई जो अभी मैं यहाँ पे कुछ ना कंडीशंस लिखने वाला, ये जरूरी नहीं होता कि वो सारी की सारी वहां पे, आई मीन टू से उसमें से एक भी अगर फुलफिल हो गई, लेवल वन में पांच चीजें लिखूंगा, उसमें से एक भी अगर फुलफिल हो गया तो वो लेवल वन में आ जाएगा। समझा मैंने क्या कहा? लेवल वन में पांच चीजें लिखूंगा तो उसमें से एक भी फुलफिल हो गया तो किसमें आ जाएगा? लेवल वन में आ जाएगा। ठीक है, तो पहले मैं ड्रॉ कर लूं, जस्ट गिव मी वन मिनट। ठीक है, ओके, अब आप मेरी बात ध्यान से सुनिए। तो यहां पे सबसे पहले हम लोग लिखते हैं, इसको आप ड्रॉ कर लो एक पेज का, level one, level two, level three. Okay, level one, level two और लेवल थ्री। चलिए भाई, सबसे पहले समझते अपन लेवल वन के बारे में बात करते हैं कि लेवल वन में कौन सी एंटिटीज आती है। सो लेवल वन में हमारी कौन सी एंटिटीज आती है उसके बारे में बात करते हैं। एंटिटीज, मैं फर्स्ट पॉइंट यहां पे लिख रहा हूं, एंटिटीज हुज सिक्योरिटीज, पहले मैं लिख लेता हूं फिर एक्सप्लेन करता हूं। Whose securities are listed और are are listed और are in the process of in the process of listing on any stock exchange, on any stock exchange, whether in India or आउटसाइड इंडिया। ध्यान से बच्चों, तो मैंने कहा सबसे पहले यहां पे एंटिटीज सिक्योरिटीज आर लिस्टेड, इसका मतलब वो एंटिटी जिनकी सिक्योरिटीज लिस्टेड और लिस्टेड नहीं भी है लेकिन in the process of listing है ऑन एनी स्टॉक एक्सचेंज। ये आप कैसी बात कर रहे हो सर, जरा दिमाग लगा आपने अभी जो मैं पॉइंट कर, आप सोचो। हम लोग जो अभी देख रहे हैं लेवल 1 2 3 4 भी नीचे बोलूंगा, लेकिन ये लेवल जो है 1 2 3 4 जो भी है ये किसको एप्लीकेबल है, कॉर्पोरेट एंटिटीज और नॉन कॉर्पोरेट? जल्दी जल्दी जवाब दो मुझे यहाँ पे, ये किसको एप्लीकेबल है लेवल 1 2 3 4? कॉर्पोरेट के बारे में बात चल रही है कि नॉन कॉर्पोरेट, किसके बारे में बात चल रही है, कॉर्पोरेट के नॉन कॉर्पोरेट? हाँ, ये नॉन कॉर्पोरेट के बारे में बात चल रही, करेक्ट। ये कॉर्पोरेट के बारे में तो बात ही नहीं चल रही, वो तो अपन आगे बात करने वाले। ये अभी लेवल वहां पे तो एसएमसी नॉन, वहां पे तो ऐसे आपका एसएमसी नॉन एसएमसी आ जाता है, तो ये तो नॉन कॉर्पोरेट है। मंजीत सही जवाब, ये तो नॉन कॉर्पोरेट के बारे में बात करते हैं, मतलब ये कंपनीज नहीं है, ये जो है ये पार्टनरशिप फर्म है, ये ट्रस्ट है, ये तो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी। गगन सही जवाब, राजा विजय करेक्ट, ये तो नॉन कॉर्पोरेट है सर, ये तो पार्टनरशिप फर्म ट्रस्ट है। तो ये कैसे सवाल आ सकता है कि जब ये नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज है तो आप ये कैसे कह रहे हो कि एंटिटीज और सिक्योरिटीज आर लिस्टेड? स्टॉक एक्सचेंज में जो लिस्टेड है वो तो कंपनीज होती है ना, और are in the process of listing, या लिस्टेड नहीं भी है लेकिन वो प्रोसेस में शुरू कर दिए, लिस्ट करना चाहते और प्रोसेस शुरू हो गई, लेकिन लिस्टिंग का सवाल कैसे आता है सर? ये तो कॉर्पोरेट एंटिटी है ही नहीं, ये तो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी की चर्चा कर रहे। कुछ कुछ ट्रस्ट हमारे इंडिया में ऐसे होते हैं जिनको स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड करना होता है, इसीलिए ये पॉइंट यहां पर है, ठीक है। कई लोग इसको सोचते नहीं है, बस वो पॉइंट को बोल लेते कि भाई वो लिस्टेड है या प्रोसेस में भी लिस्टिंग है तो लेवल 1 में आ जाएगा। ना ना, ये भी तो सोचो कैसे, ये कंपनीज नहीं है, ये नॉन कॉर्पोरेट है, लेकिन कुछ ट्रस्ट को रजिस्टर्ड करना होता है, इसीलिए ये पॉइंट यहां पे दिया हुआ है। सो एंटिटीज with securities are listed और in the process of listing on any stock exchange whether in in India in India और आउटसाइड इंडिया, इंडिया में या इंडिया के बाहर आपने अपनी सिक्योरिटीज को लिस्ट करके रखे हो या प्रोसेस में हो, अगर ये चीज हुई तो आप क्या कहलाओगे? आप कहलाओगे लेवल 1। अभी सिर्फ अपन इतना समझ रहे हैं सर कि लेवल 1, ये लेवल के बारे में बात करें कि कौन लेवल 1, कौन लेवल 2, कौन लेवल 3 में आता है, उस पर चर्चा कर रहे हैं। इसका मतलब कोई भी एंटिटी यहां पे जिसकी सिक्योरिटीज लिस्टेड है या प्रोसेस में इंडिया या इंडिया के बाहर, वो आ जाती है लेवल 1 में।
तो लेवल वन में आती है। इसमें कोई भी पॉइंट लेवल टू और लेवल थ्री के लिए नहीं है। मतलब जो लिस्टेड है बस बात खत्म, वो किस में आ जाएगा बच्चों, या प्रोसेस में भी है वो किस में आ जाएगा, वो सीधा आ जाएगा लेवल वन में। तो आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं एमसीक्यू में कि सो एंड सो एंटिटी है वो रजिस्टर्ड स्टॉक एक्सचेंज में, तो कौन से लेवल पे आएंगे, फट से बोलना पड़ेगा आपको लेवल वन में आएंगे। मैं थोड़ी देर में आपसे भी क्वेश्चन इस पे पूछने वाला, बहुत ध्यान से हर एक बात सुनेंगे। अब मैं कहता हूं सेकंड पॉइंट के बारे में बात करता हूं यहां पे कि सेकंड पॉइंट आपसे क्या कहता है बेटा। तो सेकंड पॉइंट यहां पे आपसे कह रहा है कि banks, banks including, including cooperative banks, including cooperative banks, okay, financial institutions, financial institutions और entities carrying on insurance business, carrying on insurance business. ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे। वो कहते हैं कोई भी बैंक, कोई भी bank including, including cooperative banks also, कोई भी बैंक रहे वो भी लेवल वन का ही हिस्सा होंगे। कोई भी बैंक रहे वो भी किस करेंगे, लेवल वन का। या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एग्जांपल अगर मैं आपसे कहूं NBFC, non banking financial company है ना, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है भाई, वो भले ही बैंक नहीं है लेकिन NBFC, non banking financial company example, example ठीक है, बजाज फाइनेंस, ठीक है, entities carrying on insurance business, या फिर वो किस कौन से बिजनेस में, इंश्योरेंस के बिजनेस में। तो कोई बैंक including cooperative banks, non banking financial entities और आपके इंश्योरेंस कंपनी, ये लोग भी लेवल वन में ही आते। ये लोग भी किस में आते आप लोगों के, ये लोग भी लेवल वन में ही आते। किस में आते बच्चों, लेवल वन में आते। सो यहां पे लेवल वन में, अच्छा क्या जरूरी है कि पूरी कंडीशन फुलफिल है? नहीं नहीं नहीं, पूरी कंडीशन फुलफिल करने की जरूरत नहीं है। कोई एक भी कंडीशन फुलफिल हो गई तो वो लेवल में फिट हो जाएगा। तो कोई एंटिटी जिसके शेयर्स, जिसकी सिक्योरिटीज लिस्टेड है या प्रोसेस में इंडिया या इंडिया के बाहर, लेवल वन में आ गए। Bank, cooperative society including NB non financial institution या इंश्योरेंस कंपनी, वो कहां पे इंश्योरेंस बिजनेस में कोई, वो कहां पे आ जाएंगे, वो आ जाएंगे लेवल वन में। उसके बाद तीसरा पॉइंट, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से सुनेंगे बेटा। तीसरा पॉइंट मैं यहां पे लिख रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे। मैंने कहा ऑल एंटिटीज, क्या कहे sir, all entities engaged, engaged in commercial, engaged in commercial इंडस्ट्रियल और business activities, business activity उस टर्नओवर, उस turnover excluding other income, other income exceeds rupees 250 crores in the immediately preceding accounting year. अब इसको बहुत अच्छे से समझना बच्चों, अब मैं क्या कह रहा हूं ध्यान से अब आप मेरी बात सुनेंगे बेटा। अब वो कहता है कि लेवल 1 में जो और एक के बारे में बात करें, कोई एंटिटी जो एंगेज है किसमें, इसमें कमर्शियल इंडस्ट्रियल बिजनेस एक्टिविटी, कोई भी एंटिटी हो, अगर कोई वो बिजनेस कर रही है कमर्शियल एक्टिविटी, पैसा कमाने के लिए कमर्शियल एक्टिविटी में, और उसका टर्नओवर एक्सक्लूडिंग याद रखना अदर इनकम, तो हो सकता है एग्जाम में आपको वो टर्नओवर दे दे 255 करोड़। कितना टर्नओवर कहा मैंने? 255 करोड़, और कहा कि उसमें 10 करोड़ अदर इनकम है, 10 करोड़ अदर इनकम है, तो 255 करोड़ 255 है, 255 करोड़ में 10 करोड़ अदर इनकम है, और वो कहता है कि मतलब 10 करोड़ अदर इनकम है, और वो आपसे इस लेवल 1 में जिसका भी टर्नओवर एक्सक्लूडिंग अदर इनकम 250 करोड़ के ऊपर है अगर पिछले साल, तो वो आ जाता है लेवल 1 में, लेकिन वो 250 करोड़ एक्सक्लूडिंग अदर इनकम कह रहा है। तो बच्चों मुझे ये बताओ जल्दी जल्दी, लाइव वाले बच्चे जल्दी जल्दी ये बताएंगे कि उसका 255 करोड़ है टर्नओवर और उसमें से 10 करोड़ जो है वो आपके अदर इनकम के, तो क्या वो लेवल 1 में आएगा क्या? ध्यान से मैंने आपसे पूछा कि 255 करोड़ का टर्नओवर आपको क्वेश्चन में दिया है और उसने कहा कि 255 करोड़ में 10 करोड़ इंक्लूड है अदर इनकम के, तो क्या वो लेवल 1 में आएगा क्या? मैं आपसे पूछ रहा हूं क्यों? क्योंकि उसने बोला लेवल 1 में वो आएगा जिनका 250 करोड़ के ऊपर टर्न है excluding other income. No, Mohammad Sohail correct जवाब, सांची करेक्ट जवाब, Ankit correct, Vijay correct, Krishna, Siddhesh, all of you correct. Level 1 में वो नहीं आएगा। एक ने यस कहा, नहीं नहीं यस नहीं, नो ही रहेगा वो, ठीक है, correct. Himani, Bhola, Nikhil, Krishna, Rachna, Ashish, everyone correct. Level 1 में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि दो सौ two fifty five crore turnover total, उसमें अदर इनकम है, 10 करोड़ की, तो अ-, अदर एक्सक्लूडिंग अदर इनकम तो 245 करोड़ हो गया ना टर्नओवर, वो 250 करोड़ के ऊपर नहीं है। अमन सही जवाब, सुमित वेरी गुड, तो वो उससे कम हो गया, इसलिए लेवल 1 में नहीं आएगा। तो कहां जाएगा सर? अब आती है बारी लेवल 2 की। चलो भाई लेवल 2 पिक्चर में आता है। लेवल 2 क्या कहता है? ऐसा ही है जैसे मैंने यहां पे लिखा, इसी चीज को मैं रिपीट करूंगा, बस यहां पे अमाउंट चेंज हुई है, 250 करोड़ की जगह कुछ और आएगा। मैं लिख लेता हूं पहले, all entities, all entities engaged in, in commercial, industrial or business activities उस टर्नओवर, उस टर्नओवर, ओके, उस turnover excluding other income, excluding other income exceeds rupees 50 crores but does not exceeds rupees 250 crores in the space, एक सेकेंड, okay, in the immediately preceding accounting year. अब समझो, वो कहता है कि अब लेवल 2 में कौन आ रहा है कि 250 करोड़ के ऊपर का टर्नओवर एक्सक्लूडिंग अदर इनकम, वो तो लेवल 1 में आ गया। लेवल 1 में वो आ गया तो लेवल 2 में कौन आ रहा है? लेवल 2 में कौन आ रहा है? जिसका टर्नओवर 50 करोड़ के ऊपर है। मैंने क्या कहा? जिसका टर्नओवर 50, यहां पे 250 करोड़ था, यहां पे जिसका टर्नओवर 50 करोड़ के ऊपर है लेकिन 250 करोड़ के ऊपर नहीं है बेटा, मतलब 250 करोड़ के ऊपर अगर हो जाता है तो वो कहां आ जाएगा? वो तो लेवल 1 में आ गया। तो लेवल 2 में कौन है? जिसका 50 करोड़ के ऊपर है और 250 करोड़ तक है, वो लेवल 2 में आ जाता है। तो 250 के ऊपर लेवल 1, लेवल 2 50 करोड़ से ऊपर और 250 करोड़ तक के, तो वो लेवल 2 में आ जाता है। समझ में आया मैंने? यस और नो? अच्छा, मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूं, बड़े अच्छे से सोचना और जवाब देना। किसी का टर्नओवर है 100 करोड़, कहां पे आएगा? लेवल 1 और 2? जल्दी जवाब दो। 100 करोड़ टर्नओवर है, लेवल 1 और 2?
हाँ, लेवल टू, लेवल टू, ठीक है हिमानी करेक्ट, लेवल टू क्यों लेवल टू? क्योंकि 250 करोड़ के नीचे, लेवल टू करेक्ट। अब मैं थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं सिचुएशन, मैंने कहा उसका टर्नओवर है, हाँ अरे 100 करोड़ अमन टर्नओवर है, लेवल टू 50 के ऊपर 250 तक के, level two Mohammad correct, Rajora correct, Krishna correct, Ashish correct, प्रमे, हाँ परामेश करेक्ट। हाँ अब मैंने कहा कि किसी का टर्नओवर 250 करोड़, मैंने कहा एग्जैक्ट 250 करोड़ है, जवाब दो लेवल वन की लेवल टू, जवाब दो। और जो यहाँ पे गूगल ड्राइव पे देख रहे बच्चों आप भी, भी सोचो, फिर मैं तो जवाब बताऊंगा, फिर क्रॉस चेक करना आपने कि आपने सही करे या गलत करे। चलो जवाब दो, 250 करोड़ टन, एग्जैक्टली 250 करोड़ टर्नओवर है। अब बताओ क्या करूं, लेवल वन और two? Correct Himani, Muzammil, Sohail correct, Sumit, Imran, Vijay very good, correct. Level two नहीं सर 250 करोड़ तो हमको ये फिगर तो कहीं नजर आ रही है लेवल वन की। अरे अच्छी से पढ़ा करो, वो कह रहे एक्सीड 250 करोड़, 250 करोड़ के ऊपर। अच्छा तो 250 करोड़ के ऊपर हुआ तो लेवल वन में, लेकिन डज नॉट एक्सीड 250 करोड़ मतलब 250 करोड़ तक के लेवल टू में ही आएंगे। लक्ष्य सही जवाब, ओके। तो लेवल टू में आएगा, 250 करोड़ एग्जैक्ट है तो 250 करोड़ एक रुपए तो लेवल वन में चले जाएगा। समझ में आई चीज आपको? वेरी गुड निखिल। अब आते हैं अपन तीसरे पे, एक और चीज लेवल थ्री का पॉइंट भी यहां पर आता है। अब वही सेम वही लिखूंगा, अमाउंट बस चेंज होगी, ठीक है। So all entities, all entities engaged in commercial, industrial or business activities whose turnover, whose turnover excluding, excluding other income exceeds rupees 10 crores but does not exceed rupees 50 crores in the immediately preceding accounting year. अब समझेंगे ध्यान से आप लोग, अभी अपने को एमसीक्यूज भी करना है और क्वेश्चन भी करेंगे आज, तो आपको वहां पे जवाब देना रहेगा बेटा इस पे, ठीक है, ध्यान से। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं यहाँ पे थर्ड वाले केस में लेवल वन में कौन है? 250 करोड़ के ऊपर कहां चले गया? लेवल वन पे। 50 करोड़ के ऊपर और 250 करोड़ तक के कहां आएगा? लेवल टू में। अब यहां पे लेवल थ्री में कहता है कि 10 करोड़ के ऊपर, किसने ऊपर? 10 करोड़ के एक्सीड 10 करोड़, लेकिन 50 करोड़ के ऊपर नहीं, मतलब 50 करोड़ तक के। तो अगर 10 करोड़ के ऊपर और 50 करोड़ तक के, तो वो कहां आएगा? लेवल थ्री में। इतना सबको समझा? सुनो, लेवल वन में पचास, सॉरी, दो सौ पचास करोड़ के ऊपर, लेवल टू में 50 करोड़ से ऊपर 250 करोड़ तक के, लेवल थ्री में 10 करोड़ के ऊपर 50 करोड़ तक के। तो फिर लेवल फोर में कौन? लेवल फोर में ख्याल रखना, जो भी कैटेगरी वन, टू और थ्री में, लेवल वन, टू और थ्री में फिट नहीं बैठता, जो भी लेवल वन, टू, थ्री में फिट नहीं बैठता वो लेवल फोर में आ जाएगा। इस चीज को ख्याल रखना, जो भी लेवल वन, टू, थ्री में नहीं आता वो कहां आ जाएगा बच्चों? आ जाएगा लेवल फोर में। इतनी, इस चीज को ख्याल रखेंगे आप लोग, ओके, इस चीज को अच्छे समझेंगे। तो लेवल फोर में कौन आएगा? जिसका टर्नओवर दस करोड़ से नीचे है, दस करोड़ या उससे नीचे, दस करोड़ के ऊपर तो लेवल थ्री में, okay. Excluding other income, other income का मतलब इंटरेस्ट की इनकम हो गई है ना, टर्नओवर में इनकम, इंटरेस्ट इनकम नहीं आती ना, तो अदर इनकम का मतलब फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट हो गया आपका, ठीक है। अब यहां पे दस करोड़ के ऊपर रहा तो लेवल थ्री में आता है। अब मैं आपसे ना कुछ सवाल करूंगा और आप मेरे को जवाब देते जाओगे। टर्नओवर थ्री हंड्रेड करोड़, जल्दी से लेवल बोलो, और जो आप गूगल ड्राइव में, पेन ड्राइव में देख रहे हैं तो आप खुद सोचो, मन में सोचो, फिर क्रॉस चेक करना आंसर, ठीक है। तीन, थ्री हंड्रेड करोड़ लेवल बोलो, टर्नओवर थ्री हंड्रेड करोड़, करेक्ट, लेवल वन, ठीक है, लेवल वन, ठीक है, हाँ हाँ ईयरली, ठीक है, पिछला ईयर लेवल वन, ठीक है, मंथली नहीं बोल रहा हूँ, टर्नओवर ईयरली बोल रहा हूँ, ठीक है। अब मैंने कहा turnover two forty crore, come on fast, turnover two forty crore, ये क्या हुआ, जस्ट वन मिनट, चलिए, आवाज आ रही नहीं आ रही है? आवाज क्लियर है ना, ठीक है। अब मेरे को आप बताओ लेवल, हाँ, टर्नओवर टू फोर्टी करोड़, करेक्ट, लेवल टू गगन सही, Himani Shreya correct, Sanchi Manjeet correct, level two, two forty crore बोला, ठीक है। अब मैंने कहा टर्नओवर पचास करोड़, सोच के जवाब देना, पचास करोड़, जल्दी बोलो कौन सा लेवल, पचास करोड़ लेवल टू में कहीं दिख रहा था पचास करोड़, सोच के बोलना, एग्जैक्ट पचास करोड़ है, एग्जैक्ट पचास करोड़ है, हाँ, वो आएगा आपका लेवल 3 में, क्योंकि does not exceed 50 crore, exact up exact 50 crore. अगर 50 के ऊपर रहता तो लेवल 2 में जाता। समझ में आई चीज आपको? करेक्ट। तो इस चीज को तो 250 करोड़ के ऊपर लेवल 1, 50 से 250 लेवल 2 और 10 से 50 लेवल 3, इसको ख्याल रखना। जय करेक्ट। और 10 से नीचे रहा तो फिर वो लेवल 4 में आ जाएगा, ठीक है। 50 करोड़ लेवल 3, सही लक्ष्य, ओके। अब उसके बाद अपन नेक्स्ट लिख रहे हैं, अब ध्यान से फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट, ठीक है, fourth point, all entities engaged in commercial, industrial or business activities, business activities having borrowings, borrowings including public deposits, including public deposits in excess of rupees 50 crores at any time, at any time during the immediately preceding accounting year. ठीक है, मैंने इसको एक बार लिख लेता हूं, पहले मैं तीनों लेवल में लिख लेता हूं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। ठीक है, तीनों लेवल में मैं पहले लिख लूं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। ठीक है, यहाँ पे फिर all entities engaged in commercial, industrial or business activities having business activity having borrowings including public deposit, including public deposit in excess of 10 crores but not in excess of 50 crores at any time during the immediately preceding immediately preceding accounting year या accounting year, immediately preceding accounting year. Okay, third point भी लिख लो, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको। ऑल एंटिटीज, बस अमाउंट का फर्क है, सेम सेंटेंस है, अमाउंट का फर्क है वहां पे, ठीक है। All entities engaged in commercial, industrial or business or business or business activities having borrowings having borrowings including public deposits in excess of in excess of okay 2 crores in excess of rupees 2 crores but but does not excess rupees 10 crores at any time during the immediately preceding accounting year. Okay, accounting year आप लिख लो पहले, ड्यूरिंग प्रीसीडिंग अकाउंटिंग ईयर। अब ध्यान से मेरी बात सर, फर्क कुछ भी नहीं है। अब ये पॉइंट आपका रिलेटेड था किससे रिलेटेड था बेटा? ये वाला पॉइंट आपका रिलेटेड था किससे? ये आपका रिलेटेड था टर्नओवर से रिलेटेड चर्चा चल रही थी यहां पे। यहां पे किससे रिलेटेड बात कर रहा है वो फोर्थ पॉइंट, थर्ड पॉइंट में वो बात कर रहा है टर्नओवर से रिलेटेड। थोड़ा सा फॉन्ट मैंने छोटा हो गया, मैं स्पेस नहीं था, इट्स ओके, लेकिन ठीक है। थर्ड और ये वाला फोर्थ जो पॉइंट है वो किससे रिलेटेड बात कर रहा है? आपकी बोरोविंग से रिलेटेड बात कर रहा है। आप समझना एक एक करके। लेवल वन में वो कहता है आपसे, लेवल वन में कहता है कि अगर आपकी बोरोविंग, अगर आपकी बोरोविंग इंक्लूडिंग पब्लिक डिपॉजिट भी अगर आपने, तो वो भी बोरोविंग का हिस्सा है। अगर वो पचास करोड़ के ऊपर है तो, और अब बड़ी इंटरेस्टिंग थी बात सर, क्या मैं ये कहूं कि पचास करोड़ इकतीस मार्च को जब साल खत्म हो रहा है? नहीं नहीं नहीं, आपका अमाउंट जो बोरोविंग का जो अमाउंट है वो तो कम ज्यादा हो सकता है ना। आपने बोरो करे, रीपे करे तो वो तो कम ज्यादा फ्लक्चुएट होते रहेगा, रीपे करोगे तो कम होते जाएगा। लेकिन कब देखो क्या पचास करोड़ के ऊपर है? कोई भी समय, एट एनी टाइम, साल में कभी भी पचास करोड़ के ऊपर उसने क्रॉस किया, आपको बोलेंगे आइए आइए आइए, अब आप हो गए लेवल वन का हिस्सा। क्या कहेंगे अपन उसको? अपन उसको कहेंगे अगर वो कहता है एट एनी टाइम अगर वो पचास करोड़ को क्रॉस कर जाता है तो अपन क्या कहेंगे? आइए आइए आइए, आप लेवल वन का हिस्सा हो गए बोरोविंग अगर उसकी पचास करोड़ के ऊपर होती है। लेकिन उसने कहा नहीं सर, पचास करोड़ के ऊपर नहीं है, तो मैंने कहा दस करोड़ के ऊपर है और पचास करोड़ तक के, मतलब दस करोड़ से पचास तक के, तो आप आएंगे लेवल टू में। कहां आएंगे? लेवल टू में। अच्छा, बोरोविंग्स अगर पचास करोड़ के ऊपर लेवल वन, दस से ऊपर पचास तक के लेवल टू। अच्छा, लेवल थ्री में दो करोड़ के ऊपर और पचास करोड़, सॉरी दो करोड़ के ऊपर और दस करोड़ तक के, डज नॉट एक्सेस टेन करोड़, तो दो से दस तक के लेवल थ्री। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, पचास के ऊपर बोरोविंग एट एनी टाइम कौन सा लेवल? लेवल वन। अच्छा, दस से ऊपर पचास तक के लेवल टू, दो से ऊपर दस तक के लेवल थ्री। तो इसको ख्याल रखेंगे आप, अमाउंट ख्याल रखेंगे बच्चों। मैंने कहा यहां पे इसमें कौन आ रहा है सर? यहां पे अगर आपका टर्नओवर की बात करो, ये, ये जो आप ग्रीन कलर यूज करो एग्जाम में नहीं लिखना, समझाने, टू फिफ्टी के ऊपर यहां पे आ रहा है, ये पचास से टू फिफ्टी यहां पे, और यहां पर आपका था टेन से फिफ्टी यहां पे, ठीक है। यहां पे आपकी बोरोविंग पचास के ऊपर लेवल वन, दस से पचास लेवल टू, और आपका दो से दस लेवल थ्री। इसको ख्याल रखना, समझे मैंने क्या कहा? पचास, दो सौ पचास, ये, ये ख्याल रखना कौन से लेवल पे, ऊपर टर्नओवर की बात चल रही, नीचे बोरोइंग्स की बात चल रही। तो दो सौ पचास करोड़ के ऊपर अभी टर्नओवर की बात करें पर लेवल 1, फिर द-, 50 से 250 लेवल 2, 10 से 50 लेवल 3। अच्छा, 10 से भी नीचे टर्नओवर तो फिर वो लेवल 4 में आ जाता है, जिसका कोई नहीं उसका लेवल 4 है, ठीक है। अच्छा, 50 के ऊपर बोरोइंग लेवल 1, 10 से 50 लेवल 2, 2 से 10 लेवल 3। समझ में आई चीज आपको? इस तरह से लेवल। अब बोलेंगे सर क्या ये अगर लेवल 1 में तो आप, मैंने यहाँ पे कितनी कंडीशंस लिखा, यहाँ पे 1 2 है ना, फिर यहाँ पे थोड़ा स्पेस कम था इसलिए फॉन्ट छोटा किया, लेकिन जूम करके आप देख सकते हैं, ठीक है। लेवल ये 4 पॉइंट लिखा, अभी तक 4 पॉइंट लिखा लेवल 1 में, और लेवल 2 में 2-2 पॉइंट लिखा। तो लेवल 1 की बात हो तो क्या ये चारों के चारों पॉइंट फुलफिल होना जरूरी है क्या? नहीं, नहीं, चारों पॉइंट नहीं, चारों में से कोई एक या उससे ज्यादा भी हो जाए तो हम उसको लेवल 1 ही मानेंगे। ऐसा जरूरी नहीं कि टर्नओवर और बोरोइंग दोनों का क्राइटेरिया लेवल 1 का फिट होना, ना, एक भी क्राइटेरिया फिट हो गया आप उस लेवल में चले जाओगे। समझ में आई चीज आपको? अब बस ये आखिरी एक पॉइंट मेरे को लिखना है बेटा, अब उसको ना मैं नेक्स्ट पेज में लिख लेता हूँ, नहीं तो बहुत ही छोटा हो जाएगा। फिफ्थ पॉइंट है, एक और पॉइंट है वो मैं नेक्स्ट पेज में लिखता हूँ, नहीं तो बहुत ही छोटा हो जाएगा, ठीक है। मैं नेक्स्ट पेज में लिखता हूँ उसके, एक लास्ट पॉइंट है फिफ्थ, तो फिफ्थ पॉइंट में नेक्स्ट पेज में लिखता हूँ। ओके, फिफ्थ पॉइंट ध्यान से, यस, फिफ्थ पॉइंट आप लिखेंगे holding and subsidiary entities of any one of the above. Same यहीं पे holding and subsidiary entities of any one of the above. Holding and subsidiary entities of any one of the above. Okay. अगर उसने कहा, फिफ्थ पॉइंट क्या कहता है, अगर कोई आपकी होल्डिंग या सब्सिडियरी, मैं कहता हूं मेरी होल्डिंग या कोई मेरी सब्सिडियरी लेवल 1 में, तो मैं भी लेवल 1 में। अगर मेरी कोई होल्डिंग या सब्सिडियरी मैं लेवल 2 में, तो मैं भी लेवल 2 में। अगर मेरी होल्डिंग या सब्सिडियरी कोई लेवल 3 में, तो मैं भी लेवल 3 में। वो ये पॉइंट कह रहा है, ठीक है। अब ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि होल्डिंग अपनी लेवल 1 में, सब्सिडियरी लेवल 2 में, नहीं, एक ही जगह रहो। लेवल 1 वो तो अपन भी लेवल 1, वो लेवल अगर वो लेवल मतलब होल्डिंग लेवल 1 तो अपन भी लेवल 1, अगर सब्सिडियरी लेवल 1 तो अपन भी लेवल 1। ओके, हाँ, एक क्वेश्चन स्टूडेंट पूछा कि sir what if turnover is more than 250 crore but borrowing is between 10 to 50 crore. एक स्टूडेंट का क्वेश्चन है कि टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर लेकिन बोरोइंग 10 और 50 के बीच में, कि टर्नओवर के हिसाब से तो लेवल 1 में आ जा रहा है लेकिन बोरोइंग 10 और 50 के बीच में तो लेवल 2 में आ रहा है, तो इस केस में लेवल 1, क्योंकि एक भी कंडीशन लेवल ऊपर वाले को प्रेफर करना हमेशा, एक भी कंडीशन वो लेवल की होगी फुलफिल तो आप वो लेवल पे चले जाओगे। तो एक स्टूडेंट, एक स्टूडेंट कहता है आपसे कि लेवल 1 वो आपसे कह रहा है कि 250 करोड़ के ऊपर, सॉरी टर्नओवर आपका 250 करोड़ के ऊपर, तो लेवल 1 में आ गया, बोरोइंग 10 से 50 के बीच में तो वो लेवल 2 में, तो ऐसा नहीं लेवल 1 की कंडीशन फुलफिल हो तो आप लेवल 1 में चले जाओगे, जरूरी नहीं कि सारी कंडीशन हो। अच्छा एक और चीज, मेरे को पता 3 आवर्स की क्लास, यू वांट ब्रेक, कि मैं कि 3 घंटे पूरा एक फ्लो में लूं कि you want break for 10 minutes in between? Break दे दो सर, जय कहता है कि ब्रेक दे दो सर। अच्छा ठीक है, आता हूं 2 मिनट। बाकी स्टूडेंट्स क्या ओपिनियन है कि मैं 2 आवर्स 45 मिनट्स की रोज क्लास लूं, है ना, 10 मिनट पहले छोड़ दूं क्या बीच में ब्रेक दूं? अच्छा फिफ्थ पॉइंट एक और बार मैं कह देता हूं, अगर आपकी होल्डिंग कंपनी, होल्डिंग अगर आपकी नो ब्रेक कह रहे, नो सर मैं समझा नहीं क्या, अच्छा एनीवेज फ्लो में, हाँ मैं वही कह रहा था, 2.5 घंटे की बीबी सर की क्लास होती है डीटी की, वो तो 2.5 आवर की होती है ना, ठीक है ओके। तो हाँ कंटिन्यू फ्लो में चलूं मैं, क्योंकि इसके बाद मैंने नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी का बोला, अभी आपको कॉर्पोरेट एंटिटी का मेरे को बोलना है, ठीक है। समझ में आई चीज क्या कहा मैंने आपको? इतनी चीज आपको समझ में आई बच्चों, ध्यान से, ओके। अच्छा एक और चीज, एक स्टूडेंट कहता है sir what is this holding in subsidiary entities? Holding in subsidiary entity मतलब बेटा यहाँ पे एंटिटी कंपनी तो कॉर्पोरेट में आएगी, तो कभी कोई होता है ना एक फर्म भी दूसरे फर्म में इन्वेस्ट करती है, एक फर्म भी दूसरे फर्म में इन्वेस्ट करती है ना, भले नॉन कॉर्पोरेट का, ठीक है, वो भले ही नॉन कॉर्पोरेट लेकिन फर्म भी तो इन्वेस्ट करती ना, तो मोर देन 50% आपका किसी पे कंट्रोल है तो वो आपकी सब्सिडरी होगी, ठीक है, इसीलिए तो अगर वो लेवल 1 में तो आप भी लेवल 1 में, वो लेवल 2 पे तो आप भी लेवल 2 में, ओके ओके ठीक है। मैं चाहता कि मैं ये चाह रहा था कि एक ही फ्लो में ही चलते, कुछ एक फ्लो में ना क्लास चलती है, बीच में भले थोड़ी इधर उधर की बातें कर लिया करूंगा, लेकिन एक फ्लो में ही चला करके, भले 5-10 मिनट पहले क्लास छोड़ दिया करूंगा, वो ब्रेक दो, वो मोमेंटम बिगड़ता है आप लोगों का, फिर उसके बाद आप लोग फिर कनेक्ट करो, ठीक है, तो एक फ्लो में ही चला करेंगे अपन लोग, भले 10 एक मिनट पहले मैं क्लास छोड़ दिया करूंगा, ठीक है, ओके। बोला गगन भोला, ठीक है, चलो ध्यान से। तो हमने अभी चर्चा करी सर चार तरह की एंटिटीज होती है, ठीक है, और जो गूगल ड्राइव में देख रहे बहुत थक जाते हैं तो पॉज करते हैं, लेकिन होना नहीं कि वो एक फ्लो में चलता तो फ्लो में ही देखो तो बेहतर रहता। चलो चलो फटाफट। अब मैंने कहा कि ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है दो कैटेगरी में बांटा गया, एप्लीकेबिलिटी एक नॉन कॉर्पोरेट और कॉर्पोरेट। नॉन कॉर्पोरेट पे आईसीआई उसको इश्यू करते हैं, चार लेवल है, लेवल 1 2 3 4। अब आपको पता है लेवल 1 में कौन आता है, लेवल 2 में, लेवल 3 और लेवल 4 में कौन आता है बच्चों, ठीक है। अब लेवल 1 2 3 4 में कौन आता है वो अपन ने यहाँ पे देखे। लेवल 1 में जिसका ट-, जिसकी सिक्योरिटी लिस्टेड है या प्रोसेस है लिस्टिंग की स्टॉक एक्सचेंज में ऑन, हाँ, इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया। सेकेंड, जो बैंक है इंक्लूडिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी या फिर वो नॉन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या इंश्योरेंस एंटिटी, तो वो भी आपका लेवल 1 में आता है। अगर टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर है लेवल 1, 50 से 250 तक लेवल 2, 10 से 50 के बीच में लेवल 3, और 10 से नीचे लेवल 4। बोरोविंग 50 के ऊपर लेवल 1, 10 से 50 के बीच में लेवल 2, 2 से 10 के बीच में लेवल 3, 2 से नीचे लेवल 4, ठीक है। होल्डिंग इन सब्सिडरी मतलब कोई अगर मेरे किसी में इन्वेस्टमेंट है मोर देन 50% और मेरा कंट्रोल है अगर उस पर, तो वो मेरी सब्सिडरी हो जाती है। तो जरूरी नहीं कंपनी वो एंटिटीज दूसरी भी हो सकती है नॉन कॉर्पोरेट, तो उस केस में अगर वो लेवल 1 में तो अपन भी लेवल 1 में, ठीक है, या अपन लेवल 1 में तो वो भी लेवल 1 में। ओके, लेवल सर पॉइंट फिफ्थ में लेवल कैसे डिसाइड होगा, ठीक है, पॉइंट फिफ्थ में कैसे लेवल डिसाइड होगा बेटा देखो, मैं कहता हूं कि मेरा कोई फर्म में इन्वेस्टमेंट है और वो मेरा उस पर कंट्रोल है, ठीक है, मैंने कहा मेरा उस पर कंट्रोल है, जब उस पर मेरा कंट्रोल है तो क्या मेरा उसके ऊपर कंट्रोल है, तो मैंने कहा यहां पे बेटा कि वो अगर लेवल 1 में, समझना इस चीज को विजय, अगर वो लेवल 1 में तो मैं भी लेवल 1 में आ जाऊंगा। अगर मैं कहता हूं नहीं नहीं सर वो लेवल 1 में और आप लेवल 2 में आते हो तो भी आप लेवल 1 में चले, जब हमेशा हायर साइड वाले को अपने को लेना पड़ेगा, ठीक है, अपन भी लेवल 1 में ही चले जाएंगे। ओके ठीक है, ध्यान से। अब अपन आते हैं डिस्कशन पे किसके, सर ये तो डिस्कशन आपने करे किसके बारे में, लेवल किसके बारे में अपन ने बात करें बेटा, जो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज है उसकी कंडीशंस अपन ने देखे हैं, टर्नओवर की, बोरोइंग की एंड ऑल दैट। अब अपन चर्चा करते हैं कि सर अगर ये कॉर्पोरेट एंटिटीज रही तो फिर क्या होगा एप्लीकेबिलिटी। अब समझो तो कॉर्पोरेट के इसमें लेवल 1 2 3 4 नहीं है, कॉर्पोरेट के इसमें लेवल 2 ही है बस, यहाँ पे एसएमसी और नॉन एसएमसी, ठीक है। अब ध्यान से आप सुनेंगे मेरी बात, एसएमसी और नॉन एसएमसी। तो मैं यहां पे कहता हूं, यहां पे कॉर्पोरेट एंटिटीज, ठीक है, कॉर्पोरेट एंटिटीज, ये आपका था नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज। अब आ रहा हूं मैं कॉर्पोरेट एंटिटीज पे, इसको आप लिख लेंगे तो आपको पता है वैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स रूल है आपके, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल्स 2021। दो लोग इसमें आते हैं, एक एसएमसी और एक नॉन एसएमसी। एसएमसी लिखोगे और नॉन एसएमसी, एसएमसी और नॉन। ओके, ध्यान से आप इसको समझ लो, वैसे ही पॉइंट है, ठीक है, वैसे ही पॉइंट है बेटा आपके, वैसे ही पॉइंट है आप लोग के, जैसे अपन ऊपर देखे ना, बस वैसे ही पॉइंट है यहां पर भी। अब ध्यान से, अब यहां पे वो कहते हैं एसएमसी जब कोई कहलाएगा जब वो पांचों की पांच कंडीशन फुलफिल करेगा। क्या कहना चाह रहा है सर, वो पांचों की पांच कंडीशन फुलफिल करना चाहता है कि इसका मतलब क्या हुआ? वो कहते हैं कि यहां पे जब उसने एसएमसी का मीनिंग बताया तो वो कहते हैं कि पांच कंडीशन है, पांचों की पांच कंडीशन आपकी फुलफिल होना चाहिए, ठीक है, पांचों की पांच कंडीशन फुलफिल होना चाहिए तो, तो उसको एसएमसी वो कहलाएगा। तो मैं यहां पे लिख लेता हूं पहले, यहां पे मैं पहले लिख लेता हूं, ओके, यहां पे लिखो कौन, फर्स्ट इक्विटी और डेप्ट सिक्योरिटीज आर नॉट, मैं जैसा लिख रहा हूं वैसे लिख लो, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है बच्चे। आर नॉट और are in the process, in the process of listing on any stock exchange or, uh, in the process of listing on any stock exchange, whether in India or outside India, in India और outside India. अब इसको समझना अच्छे से। वो तो आपसे कह रहे हैं कि सर यहां पे एसएमसी कौन है उसके बारे में बोल रहे हैं कि एसएमसी कौन है, वो पूछ रहे हैं कि भाई एसएमसी कौन है। तो यहां पे एसएमसी होते कौन है? एसएमसी का मतलब तो होता है स्मॉल और मीडियम फर्म, स्मॉल और मीडियम फर्म होती है ना, है ना, स्मॉल एंड मीडियम फर्म। लेकिन अभी हमने जब लेवल 1, 2 और 3 के बारे में जब अपन वहां पे चर्चा कर रहे थे, लेवल 1, 2 और 3 के बारे में अपन जब चर्चा कर रहे थे वहां पे, तो वहां पे अपन ने देखे थे कि भाई वहां पे उसने कहा था कि शेयर्स वे सिक्योरिटीज, ये सब तो लेवल वन में डिस्कशन हो रहा था कि लेवल वन में बात चल रही थी कि सिक्योरिटीज लिस्टेड है या प्रोसेस में है, तो, तो लेवल वन में आता था, वो तो लार्ज कंपनी होती थी, मगर ये small large company and large entities होती थी वो। मगर यहां पे एसएमसी जो है वो तो स्मॉल और मीडियम है, तो ये इक्विटी वाला पॉइंट यहां कहां गया? वो तो ये है ना, ये है बच्चों, ये जो है ना नॉन एसएमसी, ये लार्ज वाले लोग हैं। तो ये चर्चा, ये चर्चा तो ये लिस्टिंग वाली तो लार्ज में आना चाहिए था, यहां कैसे आ गई? पढ़ो अच्छे से। वो कहता है कि एंटिटी और डेब्ट securities are not okay, are not, are not, वो कहता है नहीं, और यहां पर भी आर नॉट ही आएगा, सॉरी आर नॉट और जस्ट वन मिनट, एक सेकेंड, एक करेक्शन करना, आर नॉट एक वर्ड लिखना भूल गया, are not listed, are not listed और, और आर नॉट, हाँ अब समझना इस चीज को। मैंने कहा कि वो कहता है कि सिक्योरिटीज और डेब्ट सिक्योरिटी आर नॉट लिस्टेड, अरे लिस्टेड नहीं है और ना ही तो वो प्रोसेस में है। मैंने कहा लिस्टेड नहीं है और ना ही तो वो प्रोसेस में है, तो अगर वो लिस्टेड रहता तो उसको अपन ये नॉन, अपन एसएमसी है, अब मैं स्मॉल और मीडियम है, मैंने कहा लिस्टेड नहीं हो तो यहीं बैठे रहो, तुम एसएमसी हो, छोटी कंपनी हो, अच्छा आर इसके प्रोसेस में भी नहीं हो लिस्टिंग के, अरे वाह वाह आप यहीं आओगे, आप और स्मॉल और मीडियम ही हो। अच्छा जैसे ही उसने कहा मैं तो लिस्टेड हूं, तो अब उसको धक्का मार के उधर कर देंगे, इधर जाओ। मैंने कहा हम तो एसएमसी है, हम तो एसएमसी है, अब उसको धक्का देके क्या बोलेंगे, चलो चलो अब बाजू में चले जाओ उधर नॉन एसएमसी में। अगर समझो यहां पे तो यूज द वर्ड नॉट, नॉट लिस्टेड तो छोटी है, अगर लिस्टेड है तो बड़ी है। अगर नॉट बोला, ये नॉट याद रखना, एसएमसी को डिफाइन करा गया उसने, तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल 2021 में डिफाइन करा एसएमसी को, जो नॉट लिस्टेड है। अगर लिस्टेड है तो धक्का मार के बाजू में ये यहां पे आ जाएंगी वो, समझिए आप। तो वो नॉट लिस्टेड है तो छोटी कंपनी, लिस्टेड है तो बड़ी कंपनी। ओके, इस तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन किया। सेकेंड पॉइंट लिखो आप यहां पे, second point, which is not, which is not a bank, financial institution, which is not a bank. Okay, लिखो इसको, financial इंस्टीट्यूशन और एंड इंश्योरेंस कंपनी। अच्छा, अगर वो बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और इंश्योरेंस कंपनी, फिर से कह रहा हूं, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। अगर जैसे ही उसने कहा है बैंक है, अपन उसको धक्का देके बाजू में कर देंगे। मैंने कहा नहीं, ये उसने कहा कि मैं नहीं हूं बैंक, मैं नहीं हूं फाइनेंशियल, मैं नहीं हूं इंश्योरेंस कंपनी, तो आप एक छोटी कंपनी हो, आप एक एसएमसी हो, आप एक एसएमसी, आप एक छोटी कंपनी हो। जैसे ही उस आपने कहा नहीं मैं हूँ बैंक, हूँ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, हूँ इंश्योरेंस कंपनी, वो यहाँ पे आ जाएगा बाजू में, बड़ी कंपनी में आ जाएगा। समझ में आई चीज? तो नॉट, नॉट यहाँ पे वर्ड यूज किया हुआ है। अब यहाँ पे, यहाँ पे लिखो अब थर्ड पॉइंट, उस टर्नओवर, उस turnover okay excluding other income does not exceed rupees 250 crores in the immediately preceding accounting year. अच्छा, ओके, यस। अब ध्यान से, कोई भी कंपनी बेटा, फिर बैंक अगर कंपनी है तो वो भी आएगा, कोई भी हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कोई भी हो, इंश्योरेंस कंपनी, कोई भी कंपनी रहे, ठीक है। अब ध्यान से बेटा, अब ध्यान से, अब क्या हुआ यहाँ पे कि यहाँ पे वो कहते हैं अगर आपका टर्नओवर यहाँ पे उस टर्नओवर एक्सक्लूडिंग डज नॉट, अच्छा ये बार बार नॉट नॉट कह रहा है, क्यों? अगर क्योंकि हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं एसएमसी की, छोटी कंपनी की, तो जो लिस्टेड नहीं है छोटी कंपनी, जो bank financial institution insurance company नहीं है वो छोटी कंपनी, जिसका टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर नहीं है वो कौन सी कंपनी? छोटी कंपनी। अगर ये नॉट हटा दूँ तो वो बड़ी कंपनी हो जाएगी, ख्याल रखना बेटा, ठीक है। अगर टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर तो वो कहां आ जाएगा आपका? बड़ी कंपनी में, दैट इज नॉन एसएमसी में। लिखेंगे आप fourth point, fourth point which does not does not have borrowings including public deposits in excess of rupees 50 crores at any time during the immediately, immediately preceding accounting year. अब वो कहता है वही बात चल रही है यहाँ पे कि डज अगर आपकी बोरोविंग 250 करोड़ के उप-, सॉरी 250, 50 करोड़ के ऊपर नहीं है, यहां पे 250 टर्नओवर में था, यहां पे 50। देखो क्या हुआ, जब कॉर्पोरेट नॉन कॉर्पोरेट की बात चल रही थी ना, वहां पे बहुत वो हुआ कि वहां पे चार लेवल रख दिए, चार लेवल रख दिए, लेवल 1 2 3 4, फिर टर्नओवर 250 के ऊपर भी 50 से 250, 10 से 50, 10 के नीचे है ना, बोरोइंग भी 50 के ऊपर, 10 से 50, 2 से 10, 2 के नीचे, ऐसा हो गया लेवल 1 2 3 4, लेवल 1 2 3 4, इस तरीके से हो गया वहां पे, ठीक है। अब क्या हो गया लेकिन यहाँ पे बेटा, यहाँ पे उन्होंने ऐसा नहीं करा, इतना चार चार लेवल नहीं, दो बोलो, दो से बात करे बस। लिस्टेड हो तो आप छोटी कंपनी, नॉन लिस्टेड अगर आप लिस्ट, सॉरी अगर लिस्टेड नहीं हो तो छोटी कंपनी, लिस्टेड हो तो बड़ी कंपनी। अगर आप bank, financial institution, insurance company हो तो बड़ी कंपनी, अगर नहीं हो तो छोटी कंपनी। टर्नओवर 250 करोड़ से ऊपर है तो बड़ी कंपनी, नहीं है तो छोटी कंपनी, ठीक है। बोरोइंग 50 करोड़ से ऊपर है तो बड़ी कंपनी, नहीं है तो छोटी कंपनी, ठीक है। अब आ जाओ फिफ्थ पॉइंट पे, फिफ्थ पॉइंट पे आ जाओ अब आप यहाँ पे, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट पे आओ और यहां पे लिखो which is not a holding or subsidiary company of subsidiary company of a company which is not a small and medium sized company.
ओके, अब ध्यान से, वो कहता है कि आप होल्डिंग या सब्सिडरी वो कंपनी के नहीं हो जो कि बड़ी कंपनी है। क्या कह रहा है, अच्छे समझना, आप होल्डिंग या सब्सिडरी नहीं हो, किसके होल्डिंग या सब्सिडरी नहीं हो, जो बड़ी कंपनी। अगर कोई बड़ी कंपनी की आप होल्डिंग या सब्सिडरी हो तो आप भी बड़ी कंपनी की तरह, मतलब नॉन एसएमसी, बड़ी छोटी मैं आसान करने बोल रहा हूं, ठीक है। So which is not a holding, नहीं है, सब्सिडरी नहीं है वो कंपनी के जो कि बड़ी कंपनी, ठीक है, which is not a small मतलब जो कि बड़ी कंपनी। ओके, अगर आपके यहां पे ये, ये इसमें से, और एक और चीज ख्याल रखना बेटा आपने, इस चीज को ख्याल रखना आपने, क्या चीज इंपॉर्टेंट है यहां पे कि यहां पे वो कह रहे हैं, एक सेकेंड यहां लिख भी लेना आपने, एंटिटी, एंटिटी यहां पे set, should satisfy all the conditions. मैं एक्सप्लेन करता हूं, पहले लिख लो ऑल द कंडीशंस। मैं उसको कब स्मॉल कंपनी बोलूंगा, कब उसको छोटी कंपनी बोलूंगा, जब ये पांचों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। बोले सर ऐसा क्यों, आपने यहां पे तो बोले थे कि एक हुई एक से ज्यादा हुई तो भी चलता है, मगर यहां पे बोलते हैं पांचों, हाँ पांचों यहां पे, इसलिए मैं बोल रहा हूं बेटे क्योंकि they use not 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 not, मतलब अपन छोटी कंपनी की बात कर रहे हैं। तो छोटी कंपनी की जब बात करते तो मैंने कहा कि आप बड़ी कंपनी कौन, मैं छोटी कंपनी कब, छोटी कंपनी जब हूं जब मैं लिस्टेड नहीं हूं, ना ही तो प्रोसेस में हूं तो मैं छोटी कंपनी, ठीक है, ना ही तो मैं बैंक हूं, ना ही तो मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ना ही तो मैं इंश्योरेंस कंपनी, मैं छोटी कंपनी, ना ही तो मेरा टर्नओवर 250 के ऊपर, मैं छोटी कंपनी, ना ही तो मेरी बोरोविंग यहां पर बेटा, ना ही तो मेरी बोरोविंग यहां पे आ, 50 करोड़ के ऊपर, छोटी कंपनी, ना ही तो मैं होल्डिंग और सब्सिडरी वो कंपनी की जो बड़ी कंपनी, छोटी कंपनी, हम सब छोटे छोटे, तो ये पांचों फुलफिल होनी चाहिए। एक में भी बोले नहीं मैं बड़ी कंपनी, तो चलो भागो फिर वहां से बड़ी कंपनी किसमें आ जाओगे। तो इसका मतलब ये नॉन एसएमसी का मतलब क्या हो रहा है कि companies, companies not falling, not falling within the definition, within the definition of SMCs are considered, are considered as non-SMCs. कि अब बोले सर नॉन एसएमसी कौन है, जो एसएमसी नहीं वो नॉन एसएमसी, जो एसएमसी नहीं वो, जो एसएमसी नहीं वो नॉन एसएमसी, जो छोटी नहीं वो बड़ी, तो छोटी नहीं कौन छोटी नहीं, ये पांचों चीजें अगर में से एक भी फुलफिल नहीं हुई तो आप फिर छोटी कंपनी नहीं कहलाओगे। छोटी कंपनी कब कहलाओगी, जब आप लिस्टेड नहीं हो, ना ही तो प्रोसेस में, ना, नहीं आप बैंक हो, ना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ना ही इंश्योरेंस कंपनी, ना ही आपका टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर है, ना ही आपकी बोरोइंग 50 करोड़ के ऊपर है, ना ही आप होल्डिंग और सब्सिडरी कोई और कंपनी की जो कि बड़ी कंपनी। अगर वो पांचों चीजें तो आप छोटे हो, उसमें से एक भी अगर वॉयलेशन हुआ तो आप सीधा आ जाओगे बड़ी कंपनी नॉन एसएमसी में।
सबको समझ में आया ये? हाँ और ना जवाब देंगे। यस सर, ओके। अब ध्यान से एक चीज आप और इतना लिखे आप सबने, एक चीज यहाँ पे लिखना, अगर आपके स्पेस होगा तो बहुत अच्छा, मैं लिखना रह गया था। एक यहाँ पे लिखेंगे आप, यहाँ पे नोट, यहाँ पे आप लिखो लेवल 4 के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, लेवल 4 के बारे में बात कर रहे हैं, लिखोगे वहां पे, ठीक है। Non corporate entities, non corporate entities which are not covered under level 1, 2 or 3 are, are considered as level 4 entities. मतलब क्या हुआ, जो लेवल 1 2 3 में नहीं आता वो लेवल 4 में आ जाएगा। ये फिर यहां से कॉर्पोरेट एंटिटीज नीचे से शुरू हुआ, तो जो लेवल 1 2 3 में नहीं आता, जो लेवल 1 2 3 में नहीं आता वो किसमें आ जाएगा, वो लेवल 4 में आ जाएगा। समझ में आई चीज? तो लेवल 1 2 3 में तो कौन नहीं आता, जिसका टर्नओवर अगर 10 करोड़ के भी नीचे तो वो तो लेवल 3 में भी नहीं आ रहा, ठीक है, लेवल 3 में भी 10 से 50 के बीच में आते तो वो आ जाएगा लेवल 4 में। जिसकी बोरोइंग 2 से नीचे वो कहाँ जाएँगी, लेवल 4 में आ जाएगा। ओके डन, इतना आपने लिखे, ठीक है। अब एक चीज ना मुझे और लिखाना था, तो वो नोट ना रिलेटेड टू इससे है, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी से, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी से। आई नो अपने लिखे नहीं, लेकिन मैं अगर उससे आपको, ठीक है, एक सेकंड, ये आपका नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी है और ये आपकी कॉर्पोरेट एंटिटी है, ठीक है, दोनों का डिस्कशन हुआ, लेकिन एक नोट आप यहाँ पे लिख लेना, ठीक है, एक नोट यहाँ पे ऊपर लिख लो, दिख रहा है आपको? यस। और वो नोट एक्चुअल में यहाँ पे आना चाहिए था, जैसे मैं एडजस्ट कर रहा हूँ बस आपको भी वैसे ही एडजस्ट करना है, ठीक है, एक नोट लिख लो, ठीक है, नॉन कॉर्पोरेट से रिलेटेड है वो, यहाँ पे आना चाहिए था वो, लेकिन स्पेस नहीं तो यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, लिखो अब वहां पे एन एमएसएमई, एमएसएमई का मतलब micro mid level 2 3 4, MSME which avails, which avails the exemption, which avails the exemption or relaxations given to it, given to it shall disclose, bracket पे लिखना, by way of, by way of a note to its financial statement, bracket close, the fact that it is an MSME, the level of M-, MSME, and that it has complied with accounting standards insofar, okay, as they, I'm sorry, space कम है लेकिन मैं भी, मैं इसको दोबारा रिपीट कर दूंगा सेंटेंस, ठीक है, अगर कुछ छूट गया तो डोंट वरी। इसको यहाँ पे, इसको पहले फिफ्थ पॉइंट को अलग कर दो। As they are, as they are applicable to entities, मैं फिर से डिक्टेट करा दूंगा, डोंट वरी, falling in level 2, 3 और 4 as the case may be, ठीक है, मैं पहले बोलता हूँ फिर से एज द केस में भी, खत्म हो गया पॉइंट, मैं फिर से पूरा कहता हूँ, ठीक है, एज द केस में भी फिर से पूरा कहता हूँ, आप उसको लिख लो, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको, ठीक है। ये जो नोट लिखा है मैंने आपको, नोट सुने, यहाँ पे लिखो, एन एमएसएमई विच अवेल्स, नोट लिखो, ठीक है, an MSME, an MSME which avails the exemptions, an MSME which avails the exemptions or relaxations given to it, given to it, given to it, shall disclose, shall disclose, shall disclose by way of note, bracket में लिखना, by way of a note, by way of a note to its financial statements, by way of a note to its financial statements, bracket close, the fact that, the fact that it is an MSME, the fact that it is an MSME, okay, it, the fact that it is an MSME, then the if it is an MSME, then the level of the MSME, the level of the MSME, the level of the MSME, and that it has complied with, complied with accounting standard, accounting standard in so far as they are applicable to entities, as they are applicable to entities falling in level 2, 3 or 4 as the case may be, as the case may be. अब ध्यान से मेरी बात सुनना बेटा, लिखे आपने, अगर आप लेवल 2, 3, 4 में जिसमें भी आते हो तो आप एमएसएमई कहलाते हैं। एमएसएमई का मतलब माइक्रो स्मॉल और मीडियम, क्या कहलाते हैं? माइक्रो स्मॉल और मीडियम, उसको अपन एमएसएमई कहते हैं, ठीक है। अब माइक्रो स्मॉल और मीडियम एमएसएमई में आते हैं तो आप कोई लेवल 2 में आ सकता है, कोई लेवल 3 में आ सकता है, है ना, और कोई लेवल 4 में आ सकता है। तो कोई भी लेवल हो सकता है, आपको पता है लेवल कैसे डिसाइड होते हैं। लेकिन आप जो भी लेवल में आए तो आपको ये डिस्क्लोज करना है कि मैं एमएसएमई हूं, मतलब मैं कोई लेवल में आता हूं, 2 3 4 में आता हूं, 1 में नहीं हूं तो बड़ी कंपनी, एमएसएमई मतलब छोटी का, 2 3 4 की बात हो रही है। तो मैं फैक्ट ये बताऊं कि मैं एमएसएमई में आ रहा हूं और मेरा लेवल कौन सा है, लेवल मतलब कि लेवल 2 में आता हूं कि लेवल 3 में आता हूं कि लेवल 4 में, ये बताओ। उसके बाद ये बताओ कि आपको कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल है। जब आगे अपन एएस पढ़ेंगे ना तो वहां पे आपको सिखाऊंगा हर एएस में कि ये एएस कौन से लेवल का एप्लीकेबल है। तो कोई एएस एप्लीकेबल होते कोई नहीं होते, तो वहां पे हम देखेंगे कि कौन सा एएस एप्लीकेबल उस लेवल को, वो भी बताओ आप कि पहले ये बताओ कि आप एमएसएमई हो, फिर ये बताओ कि आप कौन से लेवल पे आते हो, फिर ये बताओ कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको एप्लीकेबल है आपने कंप्लाइंट करे हो क्या, फिर लेवल 2 3 4 अलग अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अलग अलग एप्लीकेबल होता है, वो अपन बात करेंगे जब एएस पढ़ेंगे, तो वो आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा कहां पे, by way of note to its financial, तो नोट्स टू अकाउंट में अपने को बताना पड़ेगा। इतनी चीज आप सबको समझ में आई। तो अब हम एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज अब आपको पढ़ाने जा रहा हूं, ठीक है। आज मुझे नहीं लगता, मुझे लगता क्वेश्चंस हो जाएंगे, डिस्कशन इतना हो रहा है कि क्वेश्चन हो सकता है आज, ठीक है। लिखे आपने इतना, ठीक है। अब ध्यान से अब आप मेरी बात सुनेंगे बेटा, ओके, ठीक है, ओके। अब यहां पे आओ, नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन अभी हम लोग करें, ध्यान से अब आप मेरी बात सुनेंगे। ओहो, एक ही पेज बचा है, मुझे तो 2 पेज की जरूरत थी, पेज नंबर 10 आ गया, उसको एडजस्ट करेंगे, कैसे एडजस्ट करेंगे लेकिन चलिए ठीक है, कोई नहीं, कर लेंगे कुछ ना कुछ करके। अब ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे, ठीक है। अगर किसी को कोई डाउट आए ना तो आप पोस्ट करके रखो, अभी कोई डिस्कशन करो, कुछ डाउट रहो तो मैं आखिरी में, बीच में अगर रेलेवेंट हो तो इसी में बात करूं, कुछ और रहा तो मैं आखिरी में उसको कनेक्ट करके बोलूंगा, डोंट वरी, ठीक है। अब ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे।
क्या कभी ये हो सकता है बच्चों कि मैंने कहा कि आप कोई साल बड़ी कंपनी थी, पिछले साल हम बड़ी कंपनी कहलाती थी, इस साल छोटी कंपनी कहला रहे, या मैं कहता हूं पिछले साल मैं लेवल वन में आता था, बड़ा आदमी था, लेकिन क्राइटेरिया बदल सकता है ना भाई। मेरा दो सौ पचास करोड़ के ऊपर टर्नओवर था तो मैं बड़ा कहलाता था, दो सौ पचास करोड़ के नीचे आया तो मैं छोटा कहलाने लगा। तो हो सकता है कोई आदमी एक साल लेवल वन में, दूसरे साल लेवल टू में आ गया, लेवल तो चेंज हो सकते, ये नॉन एसएमसी से एसएमसी से आ जाए और वाइस वर्सा एसएमसी से नॉन एसएमसी में आ जाए, वैसे ही लेवल वन से टू पे आ जाए, टू से वन पे आ जाए। ओके ठीक है, अब ध्यान से, ठीक है, अब मैंने कहा जो नॉर्मल चीजें पूछ रहे क्लास के एंड ऑल दैट, मैं बाद में जवाब देता हूं, अभी फोकस करना मेरी बात पे बस जो मैं कह रहा हूं बेटे, ठीक है। अब मैंने कहा यहां पे कि क्या ये चेंज स्टेटस चेंज हो सकता है क्या? अरे भाई स्टेटस क्यों नहीं चेंज हो सकता? कि भाई आपका क्राइटेरिया तो ऐसा है ना कि मैंने कहा फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं छोटी कंपनी, मैं कहीं लिस्टेड नहीं हूं तो छोटी कंपनी, तो मैं पिछले साल तक एसएमसी था, स्मॉल मीडियम कंपनी, इस साल हमने हमारी कंपनी को हमने स्टॉक एक्सचेंज में शेयर्स को हमने रिकॉग्नाइज कर रजिस्टर्ड कर ली, अरे वाह, अब आप कौन कहलाओगे? अब आप तो नॉट में नहीं आते, अब आपने रजिस्टर्ड कर ली तो आप नॉन एसएमसी बड़ी कंपनी हो गए। अच्छा क्यों स्टेटस चेंज हो जा रहा है? तो आप एसएमसी से नॉन एसएमसी में जा सकते हो या नॉन एसएमसी से एसएमसी में जा सकते हो, ये सिचुएशन लेवल वन से टू थ्री फोर में जा सकते हो या टू थ्री फोर से लेवल वन में स्विच हो सकते हो, ये तो हो सकता है, स्टेटस आपका चेंज हो सकता है। लेकिन दिक्कत क्या है स्टेटस से? दिक्कत है, आप पढ़ेंगे आगे जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू है, अभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू ही नहीं हुआ, मुझे लगा था आज इंट्रोडक्शन खत्म हो जाएगा, लेकिन कोई आसार नहीं दिख रहे मुझे। अब सुनो मेरी बात, तो मैंने कहा कि भाई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है हमारे, क्या क्यों ये जरूरी है कि लेवल अगर चेंज हो गया तो दिक्कत क्या है, स्टेटस चेंज हो रहा तो दिक्कत है, दिक्कत है क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आगे जब हम पढ़ेंगे वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में ये देखेंगे पहले कि ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन से लेवल का एप्लीकेबल है, क्योंकि कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कुछ लेवल का एप्लीकेबल होते हैं, कुछ लेवल का एप्लीकेबल नहीं होते बेटा, तो ये दिक्कत होती है। अच्छा ऐसा होता है कुछ लेवल का एप्लीकेबल होते हैं, कुछ लेवल का एप्लीकेबल नहीं होते, ये ऐसा होता है। तो भाई अब कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, कोई लेवल को एप्लीकेबल है, कोई लेवल को एप्लीकेबल नहीं है, तो भाई स्टेटस चेंज हो जाएगा। मैंने बोला मैं आज था लेवल टू, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मुझे एप्लीकेबल नहीं था, मैं बहुत खुश था, ऑसम, मतलब ये लेवल अपन तो लेवल टू में आते हैं, अपन तो मीडियम कंपनी, अपने को लेवल मीडियम साइज एंटिटी अपने को एप्लीकेबल नहीं है। अब आप नेक्स्ट ईयर पहुंच गए लेवल वन पे, टर्नओवर दो सौ पचास करोड़ के ऊपर हो गया इस साल को, तो नेक्स्ट ईयर आप लेवल वन में आ गए, अरे स्टेटस चेंज हो गया। अब वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो मैं बड़ा चिल कर रहा था लास्ट ईयर कि मेरे को एप्लीकेबल नहीं है, नेक्स्ट ईयर तो एप्लीकेबल होगा क्योंकि आप लेवल वन में आ गए। अच्छा तो ये गड़बड़ है, हाँ ये गड़बड़ है, स्टेटस चेंज होगा तो एप्लीकेबिलिटी जो लेवल के हिसाब से डिसाइड होती है, तो एप्लीकेबिलिटी लेवल के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के एप्लीकेबिलिटी लेवल के, के हिसाब से डिसाइड हो रही है, तो आपका लेवल चेंज हो रहा है तो एप्लीकेबिलिटी तो चेंज हो जाएगी। हाँ ये बात तो है। तो अब अपन वो डिस्कशन करते अगर स्टेटस में बदलाव आता है, ध्यान से सुनेंगे। मैंने कहा चेंज इन स्टेटस, क्या कहा बच्चों? चेंज इन स्टेटस। ध्यान से, ये क्या चीज है चेंज इन स्टेटस, इसको समझेंगे अच्छे से। मैं कहता हूं, जस्ट वन मिनट, ये क्या है चेंज इन स्टेटस? ओके, मैं पहले लिख दूं यहां पे। चेंज इन स्टेटस का मतलब क्या हो रहा है? मैं कहता हूं कि आप स्विच कर रहे हो, मतलब आप जा रहे हो बच्चों एसएमसी से नॉन एसएमसी पे। क्या ऐसा हो सकता है? हाँ हाँ, इस साल मैं छोटी कंपनी था, मैं तो छोटी कंपनी था, स्मॉल साइज, स्मॉल मीडियम कंपनी था, मैं कहीं लिस्टेड नहीं था, मेरा टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर नहीं था, मेरी बोरोइंग 50 के ऊपर नहीं थी, मेरी कोई होल्डिंग और सब्सिडियरी कंपनी ऐसी नहीं थी जो बड़ी कंपनी है, या बेटा मैं कोई बैंक फाइनेंशियल इंश्योरेंस कंपनी नहीं था, तो मैं छोटा था। अचानक से मैं नेक्स्ट ईयर बड़ा हो गया। बड़ा कैसे हो गया? छोटे से बड़ा हो गया। बोले कैसे हो गया? क्यों? अब हमने लिस्टेड कर ली तो बड़ा हो गया, बड़े हो गए, टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर चले गए तो हम बड़ी कंपनी हो गई, है ना, बोरोइंग 50 करोड़ के ऊपर तो बड़ी कंपनी हो गई, तो ये दिक्कत हो सकती है कि अब आप बड़ी कंपनी हो गए। इसी तरह ऐसा भी हो सकता है कि आप पहले बड़े थे, नॉन एसएमसी थी, उससे आप से आप कहां पे जा रहे हो, उससे आप जा रहे हो, स्विच हो गए किस पे, एसएमसी पे। तो आप पहले टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर था तो बड़े थे, फिर आपका टर्नओवर 250 करोड़ के नीचे आया तो अब आप छोटी कंपनी होगी, है ना, ऐसा हो सकता है। तो ये बस यही चीज को मैं अदर फॉर्म में अगर मैं लिखूं तो आप यहां पे लेवल 2, 3 या 4 से, लेवल 2, 3, 4 से, से आप चेंज होके जा रहे हो लेवल 1 पे, मतलब आप छोटे से बड़े बन रहे हो या बड़े से छोटे। यहां पे आप लेवल 1 से जा रहे हो लेवल 2, 3 या लेवल 4 पे आप जा रहे हो। तो आप बड़ी कंपनी से छोटी कंपनी बन रहे हो या छोटी कंपनी से बड़ी बन रहे हो, दैट्स इट, ठीक है। अब ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, क्यों ये जरूरी समझना। पहले इसको आप यहां पे लिख लो, इसके ऊपर क्वेश्चन है, आज जो भी डिस्कशन है इस पे क्वेश्चन सॉल्व करना है अपने को, ठीक है, क्वेश्चंस भी रहेंगे, ठीक है। अब आप पहले इसको लिखो, एंटिटी, एंटिटी है, पहले लिख लो, मैं एक्सप्लेन कर दूं। Entity had availed for any exemption, any exemption or relaxation relaxation previously but no longer qualifies for it now because their status change from change from SMC to non-SMC, SMC to non-SMC. इसको लिखो फिर मैं एक्सप्लेन करता हूं। Now no exemption will be available from current year, from current year, okay, from current year, all the accounting standards applicable from current year, applicable from current year. इसको लिखेंगे आप, applicable from current year, okay, इसको लिखो फिर मैं बात करता हूं आगे की। ओके, सुनो ध्यान से क्या कह रहा है आपसे। Entity had avail for any exemption और रिलैक्सेशन प्रीवियसली। पहले तो वो छोटी कंपनी थी ना सर, पहले तो वो छोटी कंपनी थी तो वो बराबर एग्जम्पशन अवेल करता था। आप देखेंगे आगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब पढ़ेंगे कुछ एग्जम्पशन देते हैं छोटी कंपनीज को कि मत फॉलो करो ये एएस, एएस का ये पॉइंट डिस्क्लोजर ये मत करो, इतना मत करो, डिटेल में मत जाओ, छोटी कंपनी है तुम, तो उनको पहले एग्जम्पशन देते थे, लेकिन वो but no longer qualifies for it now, अब उसके लिए क्वालिफाई वो नहीं है, अब उसके लिए क्वालिफाई वो नहीं है। तो अगर आप उसके लिए क्वालिफाई नहीं, because their status changes from SMT to non SMC, अब आप छोटी से बड़े हो गए तो एग्जम्पशन आपको अब अवेलेबल नहीं है। तो अगर मैं कहता हूं पिछले साल में एसएमसी कहलाता था, और इस साल से मैं नॉन एसएमसी, पिछले साल मैं छोटी कंपनी कहलाता था, इस साल मैं बड़ी कंपनी कहला रहा हूं। तो पिछले साल जब मैं छोटी कंपनी था मुझे कुछ एग्जम्पशन मिलते थे, मुझे कुछ माफी मिलती थी कि हाँ हाँ मत करो, जरूरत नहीं है इतना डिटेल में। मैंने कहा मैं बहुत खुश था। अचानक से मैं इस साल नॉन एसएमसी हो गया, मैं बड़ी कंपनी हो गई, मेरे टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर या बोरोविंग 50 करोड़ के, जो भी रीजन हो, मैं बड़ी कंपनी हो गया इस साल। तो वो एग्जम्पशन जो पिछले साल थे, अब मैं नहीं बोल सकता कि वो एग्जम्पशन मैं फॉलो नहीं करूंगा, मुझे वो एग्जम्पशन फॉलो करना पड़ेगा। Now no exemption will be available from current year, इस साल से कोई बहानेबाजी नहीं। And all the accounting standard applicable from current year, इस साल से मेरे को सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होंगे, एप्लीकेबल हो जाएंगे। समझ में आए आपको? इतनी चीज समझ में आई तो आप क्योंकि पिछले साल तक आप एग्जम्पशन क्लेम करते थे कि आप छोटी कंपनी थी, अब आप बड़ी हो गए तो इस साल से वो आपको एप्लीकेबल हो जाएगा। ओके, समझ में आया? यस यस, समझ में आई चीज आपको? और एक और चीज यहां पे कि पिछली फिगर्स को आपको रिवाइज करने की जरूरत नहीं होती। यहां पे पिछली फिगर्स को रिवाइज करने की जरूरत नहीं, मतलब पिछले साल आप छोटी कंपनी थी तो आपको कुछ एग्जम्पशंस मिले थे कि आप डिस्क्लोजर मत करो या कोई ऐसा एप्लीकेबल नहीं था आपको। अब आप इस साल आप बड़ी कंपनी हो गई तो सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको एप्लीकेबल हो गए, वो एग्जम्पशन जो थे वो नहीं मिले। तो पिछले साल की फिगर वो नहीं चेंज करना कि पिछले साल की रिपोर्ट बदलो, जो एग्जम्पशन मिला था उसको ऐसे करो, क्योंकि कंपैरेबिलिटी करना पड़ता, दोनों साल की फिगर्स देते। पिछले साल की चेंज करने की आपको जरूरत नहीं होती, जाके कि नहीं, नहीं यार जब तो एग्जम्पशन था अब इस साल नहीं है, तो मगर कंपैरिजन के हम फिगर्स देंगे इस साल की भी पिछले साल की भी, तो पिछले साल को रिपोर्ट को चेंज करो, नहीं, उसको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। बस अपने को फैक्ट बताना पड़ेगा कि पिछले साल हम छोटे थे, इस साल हम बड़े हो गए, पिछले साल हम छोटे थे, इस साल हम बड़े हो गए। समझ में आई चीज आपको? ठीक है, छोटे थे बड़े हो गए, इसलिए हमको पिछले साल एग्जम्पशन था, इस साल एग्जम्पशन नहीं है। इतनी चीज आपको समझी? ओके ओके, एक और इतनी चीज इसको भी लिख लो, यहां पे ये भी लिख लेना। क्या लिखेंगे अब आप यहां पे? The fact that, fact that previous period figures have not been revised shall also be, okay, shall also uh, previous figure have not been revised shall also be disclosed in the notes to the financial state, notes to the financial statements. समझ में आया क्या पॉइंट लिखा मैंने? मंजीत, हिमानी, लक्ष्य, ओके, सोहेल, निखिल, क्या कहा मैंने कि भाई पिछले साल तो एग्जम्पशन था। सुनो मेरी बात, मैंने कहा कि सर पिछले साल मुझे एग्जम्पशन था, पिछले साल मुझे एग्जम्पशन था, इस साल एग्जम्पशन नहीं है। तो पिछले साल था मैं एसएमसी छोटा, अब मैं हो गया बड़ा, नॉन एसएमसी में आ गया, तो छोटे से बड़े हो गए बाप। तो यहां पे आपको एग्जम्पशन था, एग्जम्पशन था मतलब रिलैक्सेशन दिया था, ये मत करो, ठीक है, ये कुछ रिलैक्सेशन करने की जरूरत नहीं है। अब आप हो गए not available, exemption not available, अब अपने को यहां पे अवेलेबल नहीं है, एग्जम्पशन नॉट अवेलेबल। अब एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं है तो आपने यहां पे एग्जम्पशन था, रिलैक्सेशन था, मत करो। अब यहां करना पड़ रहा है इस साल से अपने को, ये लास्ट ईयर, ये करंट ईयर, ये लास्ट ईयर, ये करंट ईयर, ये पिछला साल, ये इस साल, पिछला समय, लास्ट ईयर, करंट ईयर, अब यहां करना पड़ रहा है तो अपने को कंपैरेटिवली फिगर भी देना पड़ता है कंपनी, ठीक है। अब कंपैरेटिवली फिगर देना है तो पिछले साल और इस साल का, तो इसकी फिगर्स को चेंज करने की जरूरत नहीं, वो ये कह रहा है बस बता दो कि पिछले साल मैं छोटा था, इस साल मैं बड़ा हो गया, पिछले साल एग्जम्पशन रिलैक्सेशन था, इस साल कोई एग्जम्पशन रिलैक्सेशन नहीं भाई साहब, इस साल फॉलो करना है तो इस साल से मैंने उसको फॉलो किया। समझ में आया आपको? सिंपल। मगर क्या सर ऐसा हो सकता है कभी कि छोटे से बड़ा हुए, है ना? अभी देखो ये अपन अपना, अब बड़े से छोटा हो सकते हैं क्या? छोटे से बड़े हो गए अपन, छोटी कंपनी थी बड़ी कंपनी हो गई, ठीक है। अब बड़े से छोटा होना है, ये तो हॉलीवुड मूवी में भी बोलेंगे सर बड़े से छोटा कैसे, कंपनी की बात चल रही है ना, एसएमसी यहाँ पर वो लेवल की बात करें बड़े छोटे की, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इस पे आओ, पहले लिखो फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। क्वेश्चंस इस पे आ सकते हैं एग्जामिनेशन पे, अपन क्वेश्चन इस पे सॉल्व करना है अपने को, ठीक है। अब लिखो, if any entity is classified as SMC, bracket में लिख लो, या उसको आप एसएमसी मतलब वो लेवल वाइज बोलो तो लेवल 2, 3 या लेवल 4 इन करंट ईयर, इस साल वो बड़, बड़ी कंपनी इन करंट ईयर बोल रहा हूं, but it was, it was non SMC, non SMC मतलब बड़ी company, level 1, level 1 in previous year, in previous year, then such entity should not avail its allowed exemption. लिखो फिर मैं समझाता आपको। Allowed exemption from application of accounting standard from current year, from current year, but it should prepare but it should prepare all the reports for company, all the reports for comparison with previous year, with previous year. Okay. It can also be said that exemption shall be availed by these entities only if classification as SMC, that is level 2, 3 or 4 for 2 consecutive years. Okay. It can also be said that exemption shall be available by these entities only if classification as SMC for 2 consecutive years. इसको लिखो, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ क्या कह रहा है आपसे। ओके, ओके, लिखे आपने।
Done, okay, yes sir. अब वो कहता है, सुनो यहां पे ध्यान से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है बेटा। वो कहता है यहां पे कि आप लास्ट ईयर थी बड़ी कंपनी, बड़ी कंपनी थी, आप नॉन एसएमसी थे, आप थे नॉन एसएमसी। नॉन एसएमसी का मतलब क्या होता है बच्चों? नॉन एसएमसी का मतलब थे आप थी बड़ी कंपनी। अब इस साल आप हो गए करंट ईयर, इस साल आप हो गए कौन सी कंपनी हो गया? इस साल आप हो गए यहां पे छोटी कंपनी। आप कौन हो गए बेटा? छोटी कंपनी। इसका मतलब ऐसे, if an entity classified SMC in current year but it was non-SMC in previous year, then such entity should not avail its allowed exemption from the application of accounting standard from current year. समझा नहीं सर ये क्या कह रहे हैं? देखो डन, एक मिनट, मतलब आपने लिखे ना, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, लिख लिए ना, मैं अब मैं क्या बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनो। मैंने कहा कि पिछले साल तो मैं बड़ी कंपनी था, अब हो गया छोटी कंपनी, इसका मतलब मुझे यहां पे एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं था पिछले साल, exemption not available, not available. अच्छा अच्छा, क्योंकि मैं बड़ी कंपनी था, एग्जम्पशन नहीं थे, आप मेरे को सब फॉलो करना था, कोई बहानेबाजी नहीं, मेरे को सब फॉलो करना था। अब क्या हुआ कि मैं वहां से बड़ी कंपनी से छोटी कंपनी में आ गया। आप तो हो गए बड़े खुश, आप बोले अरे वाह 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 वाह, अब तो अपन हो गए छोटी कंपनी, तो अपने को तो एग्जम्पशन मिलना चाहिए, यही मानोगे। देखो अब यहां पर अगर हो गए छोटी कंपनी, तो हमारी सी इंस्टीट्यूट कहते नहीं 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 नहीं, आप अगर आप बड़ी से छोटी कंपनी में आते हो तो यहां पे आपको यहां पर भी एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं है। ये क्या बात कर रहे हैं सर, क्या मुझे यहां पर भी पूरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करना है? हाँ हाँ, यहां पर भी पूरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करना है। क्यों? क्योंकि आप बड़ी से छोटी कंपनी हो गए। लेकिन सर छोटी कंपनी का तो एग्जम्पशन रहता है। हाँ हाँ रहता है, लेकिन हमारी सी इंस्टीट्यूट बोलती है अगर आप बड़ी कंपनी से छोटी कंपनी पे आ रहे हो, आप नॉन एसएमसी से एसएमसी पे आ रहे हो, तो एक साल में नहीं, आप उसके बाद वाले साल भी आप देखो कि आप कौन सी कंपनी कहलाती हो। यहां पर अगर आप उसके बाद वाले साल देखते हो कि यहां पर भी आप एसएमसी हो, तो यहां पे आपको एग्जम्पशन अवेलेबल रहेगा। मतलब आपको ये एग्जम्पशन जब ही अवेलेबल रहेगा जब आप कंटिन्यूअस दो साल एसएमसी रहोगे। अच्छा, बड़े से छोटे हो रहे बेटा, तो पहले आप बड़े थे तो पहले साल यहां तो आपको एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं था, आप बड़ी कंपनी से छोटी कंपनी हुए तो भी आपको एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं, यहां पर भी आपको ऐसा ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, सारे डिस्क्लोजर वैसा ही करना पड़ेगा जैसे कि कोई बड़ी कंपनी कर दी। अच्छा ऐसा, हाँ ऐसा। वो कहते कि ना, क्योंकि पिछले साल तो आपने सारी चीजें करे थे, तो इस साल कंपैरिजन में भी दिक्कत जाएंगी, फिर आप कुछ चीजें नहीं करोगे तो, तो यहां पर भी वो कहता है कि आप डिस्क्लोज कर दो यहाँ पे, यहाँ पर भी कहता है सॉरी कि सारी चीज ऐसे बनाओ कि जैसे कि आप बड़ी कंपनी ही हो, तो एग्जम्पशन नॉट अवेलेबल, लेकिन फिर से आप एसएमसी ही रहे, छोटी कंपनी ही रहे, फिर जाके आपको एग्जम्पशन यहाँ पे मिलता है। तो आप कंटिन्यूअसली कितने साल आपने रहना चाहिए एसएमसी, अगर आप दो साल अगर कंटिन्यूस एसएमसी रहे तो ही आपको एग्जम्पशन मिलेगा। समझ में आई चीज मैंने आपसे कहा, हाँ और ना, इतना सबको समझ में आया? तो अब अगर आप छोटी कंपनी से बड़ी में जा रहे हो तो आपको एक, देखो कितने चालाक है। तो पहले एग्जम्पशन यहाँ पे था, अब बड़ी कंपनी हुई तो एग्जम्पशन अवेलेबल, अवेलेबल नहीं बोला एग्जम्पशन, तो पहले साल से बोलो कोई एग्जम्पशन नहीं, सब डिस्क्लोज करो, अब बड़ी कंपनी हो गई। अब जब हम बड़ी से छोटी में आए तो पहले साल बोले नहीं नहीं नहीं, इस साल आपको एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं, इस साल ऐसा मानेंगे जैसे बड़ी। नेक्स्ट ईयर भी अगर आप एसएमसी रहे बेटा तो ही आपको एग्जम्पशन रहेगा। ये चीज ख्याल रखना, अभी अपन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, चीजें वहां पर आएंगी। इतना आपको समझ में आया, सबके दिमाग में ये चीज आ गई, हाँ और ना, yes sir, yes sir, no. मेरे को दो तीन पॉइंट्स और कुछ छोटे इससे रिलेटेड नहीं, मेरे को Non-profit ऑर्गेनाइजेशन से कहना था, हाँ, उसके बारे में या तो मैं सेकंड, अ, अगले बार मैं बा-, नेक्स्ट लेक्चर में बात कर लूंगा, और नेक्स्ट लेक्चर में इसमें अपन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आपको नेक्स्ट लेक्चर में होमवर्क भी दिया जाएगा, ठीक है। ये चैप्टर के पूरे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जो क्लास क्वेश्चन है, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी दिए रहते हैं आपको, वो आपको होमवर्क दिए जाएंगे। लेकिन आपका होमवर्क अभी नहीं मिल रहा अपने को, तो होमवर्क क्या है, जो मैंने पढ़ाया वो आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ के आना है, और क्वेश्चंस खत्म हो जाएंगे क्योंकि छोटा चैप्टर है। नेक्स्ट लेक्चर में मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी कोई शुरू करने वाला हूँ, ठीक है, ठीक है। तो आज का सेशन हम लोग यहाँ पे खत्म करते हैं। अब आपको two hours fifty, forty seven, forty eight minutes होने पे आ रहे, तो आज का सेशन यहाँ खत्म करते हुए, ठीक है। ओके, ब्रेक नहीं दिया ना बीच में दस मिनट आपको। देखो मेहनत बहुत करना पड़ेगा, है ना, इतनी आसानी से कोई चीज अपने को मिलेगी नहीं। सीए बनना है ना, और नौ महीने बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। बस मैं पूरी जान लगा के मेहनत करूं, मेरे, मेरे को तो मेहनत करना ही है, मेरे साथ साथ आपको भी मेहनत करना है। जिंदगी का ये बहुत इंपॉर्टेंट वक्त है आपका कि आप सीए बनोगे नहीं बनोगे, ठीक है। ओके, अब एक बार अपन जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं, दो मिनट, आप कुछ नहीं, आप खामोशी से बैठो, मैं बोलता हूं आप सुनना बस, ठीक है, मैं बोलता हूं आप सुनना बस, ठीक है। ये मेन एप्लीकेबिलिटी एक बार रिवाइज कर लेते हैं, जो जो मेन मेन है। सो हमारे इंडिया में क्या होता है, एप्लीकेबिलिटी दो कैटेगरी में, नॉन कॉर्पोरेट और कॉर्पोरेट। नॉन कॉर्पोरेट आईसीआई इशू करती है लेवल वन टू थ्री फोर। लेवल वन में कौन आता है, जिसकी, जिसकी सिक्योरिटी स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड है या प्रोसेस में इंडिया या उसके बाहर, जिसका, और वो banking company including cooperative, banking entity including cooperative, या वो इंश्योरेंस एंटिटी या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, या वो लेवल वन में आता है, या उसकी टर्नओवर दो सौ पचास करोड़ के ऊपर तो लेवल वन, अगर पचास से दो सौ पचास करोड़ में तो लेवल टू, या दस से पचास के बीच में लेवल थ्री है, या दस से नीचे तो लेवल फोर। लेवल फिर उसके बाद आता है अगर आपके बोरोविंग पचास करोड़ के ऊपर तो लेवल वन, दस से पचास के बीच में लेवल टू, दो से दस के बीच में लेवल थ्री, दो के नीचे बोरोविंग लेवल आपका आ जाता है फोर। या फिर आपकी नेक्स्ट पॉइंट, आपका अगर होल्डिंग या सब्सिडरी एंटिटी हो, आपकी अगर, अ, जो दूसरी है होल्डिंग है वो अगर लेवल 1 में तो आप भी लेवल 1 में, वो लेवल 2 में आप भी लेवल 2 में, ठीक है। होल्डिंग है सब्सिडरी के लेवल 1 2 में तो आप भी उसी में आ जाओगे। अब अपन आते हैं कॉर्पोरेट। कॉर्पोरेट में क्या होता है कि उसने एसएमसी नॉन एसएमसी, तो उसने पहले बताया कि एसएमसी क्या कौन है, एसएमसी स्मॉल और मीडियम कंपनी कौन होती है, पांचों चीज फुलफिल होना चाहिए। कौन सी पांच चीज? कि आपके सिक्योरिटी स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड नहीं है, अगर है तो आप बड़ी कंपनी में आ जाओगे नॉन एसएमसी में। आपने कोई भी बैंकिंग इंश्योरेंस कंपनी नहीं हो, आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कंपनी नहीं हो, अगर हो तो फिर आप बड़ी कंपनी में आ जाओगे। तीसरा, आपकी बोरो, आपकी टर्नओवर 250 करोड़ के ऊपर नहीं है, है तो आप बड़ी कंपनी में आ जाओगे। आपकी बोरोइंग 50 करोड़ के ऊपर नहीं है, अगर है तो बड़ी कंपनी में आ जाओगे। अगर आपकी होल्डिंग, अगर आपकी, अगर आप की कोई कंपनी होल्डिंग सब्सिडी अगर बड़ी कंपनी तो आप भी बड़ी कंपनी में आ जाओगे। इतना समझा? ये वो हमारे रिलेटेड एप्लीकेबिलिटी। फिर हम लोगों ने किसके बारे में बात की बेटा? आ, अपने अगर स्टेटस चेंज होता है, हाँ हो सकता है। अगर मैंने कहा कि बड़ी कंपनी यहाँ पे एसएमसी से नॉन एसएमसी, छोटी से बड़ी जा रहा हूँ तो आपको एग्जम्पशन अवेलेबल इसी साल से नहीं, आपको सब डिस्क्लोज करना है, जो भी क्राइटेरिया फुलफिल करना है, जो भी चीजें बोले ये इसको फॉलो पूरे करना है। लेकिन आप बड़ी से छोटी में हुए तो पहले साल आपको एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं रहेगा, ऐसा मानेंगे जैसे बड़ी, लेकिन दूसरे साल भी आप क्या हुआ कि एसएमसी रहे, छोटी कंपनी रही, तो फिर आपको एग्जम्पशन यहाँ पर मिल जाएगा। फिर एग्जम्पशन दो कॉन्सिक्यूटिव ईयर आपको एसएमसी रहेंगी तो इसके बाद आपको वो क्राइटेरिया, तो ही उसके बाद वो आपको एग्जम्पशन अवेलेबल रहेगा। इतनी चीज आपको समझ में आई चीज? ओके डन। सो आज का हमारा सेशन यहाँ पे खत्म होता है। नेक्स्ट सेशन आज जो पढ़ा सिर्फ और सिर्फ वो पढ़ के आपको आना रहेगा, और नेक्स्ट सेशन में हमको कुछ और बातें इस पे मुझे करना है वो मैं करूंगा। और उसके बाद इस इंट्रोडक्शन चैप्टर, अभी तो अकाउंटिंग से मेन मैंने शुरू ही नहीं किया, ठीक है। जान लगा दो, जिद्दी बच्चे बन जाओ एकदम, जान लगा दो, हंसते खेलते सारी चीजें हो जाएंगी, ठीक है। बस मेहनत अपने को करना है और एम रैंक का सोचना, अकाउंट में 90 प्लस टारगेट रखना, जैसा मैं बोल रहा हूँ बस उतनी ही मेहनत आपको करना है बेटा। आप पक्के से अपना फर्स्ट अटेम्प्ट में अच्छे नंबरों से हो जाएगा, रैंक भी ला सकते, बस मेहनत अपने को बहुत करना रहेगा। तो ये सेशन हम लोग का यहाँ पे खत्म होता है। Take care, bye bye.